जी अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, लेक्चर 46 स्टार्ट करते हैं। अच्छा यार, कल की क्लास के सवाल की ना मैं थोड़ी रिवीजन चाह रहा हूँ, तो पहले वो रिवीजन करते हैं, फिर आज वाला सवाल शुरू करेंगे। पेज 275 पे ये मरकरी वाला सवाल था। अच्छा एंट्रीज बताओ कौन कौन सी करनी थी? कल जाते हुए हमें डेफर टैक्स की एंट्रीज भी नहीं की थी, ठीक है, डेफर टैक्स की जनरल एंट्रीज भी करनी है। अच्छा, यकम जुलाई छः को एसेट खरीदने की एंट्री करनी है, ठीक है जी। और तीस जून सात को तो कुछ भी नहीं हुआ, तो सिर्फ डेप्रिसिएशन की एंट्री करेंगे। तीस जून आठ को जो है वो पहले डेप्रिसिएशन की एंट्री करोगे, फिर रिवैल्यूएशन की एंट्री करोगे, और रिवैल्यूएशन की एंट्री का पार्ट है वार्म अप की एंट्री। और तीस जून नौ को सिर्फ डेप्रिसिएशन की एंट्री करोगे, तीस जून दस को पहले डेप्रिसिएशन की एंट्री करोगे और फिर रिवैल्यूएशन की एंट्री करोगे। अब जरा बताओ, यकम जुलाई छह को ऐसा खरीदने की एंट्री करेंगे, तीस जून सात को, सात को तो कुछ भी नहीं हुआ, सिर्फ डेप्रिसिएशन की। तीस जून आठ को पहले डेप्रिसिएशन और फिर रिवैल्यूएशन, और तीस जून नौ को सिर्फ डेप्रिसिएशन, और तीस जून दस को पहले डेप्रिसिएशन फिर रिवैल्यूएशन। अच्छा यार, मैं आपसे चाह रहा था एक ना ईयर एंड वाला भी सवाल होमवर्क में कर लो। होमवर्क में आज आपका सवाल होगा, क्वेश्चन बताओ कौन सा है? 19, और पेज नंबर क्यों कौन सा? 751। तो ये होमवर्क जरा नोट कर लें आप, क्वेश्चन 19 पेज 751 पे निकाल के चेक कर लें, तो ये आपका सवाल जो है वो होमवर्क होगा। निकाल लेते हैं, देख लेते हैं, पेज 751। हाँ ये सवाल है, इंशाल्लाह आधा घंटा इस पे लगाना है आपने, ज़्यादा टाइम नहीं लगाना। तो ये सवाल ज़रा पक्का आपका होमवर्क हो जाएगा। एक, इसको ना साथ साथ कवर करते हैं, चीज़ों को पेंडिंग में ना डालें, ये होमवर्क ज़रूरी है। अच्छा यार, आज ना अभी मुझे क्लास के बाद याद करवाना, मैं ना वो ऑनलाइन वालों के पोर्टल के ऊपर और फिजिकल वालों के लिए यूट्यूब पे मैं वो जो पिछला टेस्ट है ना उसकी डिस्कशन अपलोड करूँगा। लेकिन वो डिस्कशन जो है वो मैं इस टाइम अभी रिकॉर्ड नहीं करवाई, वो पुरानी रिकॉर्ड करवाई हुई है। तो वो पिछली दफ़ा शायद पिछले सेशन में कोई और टेस्ट था, बहरहाल वो एक सवाल था I S twelve का टेस्ट में, आप लोगों को बड़ा पसंद आया था, तो उसकी मैं डिस्कशन अपलोड करूँगा। और जो ऑनलाइन वाले हैं उनके पोर्टल पे टेस्ट के नीचे डिस्कशन अपलोड हो गई होगी, और जो फिजिकल वाले हैं उनके लिए यूट्यूब पे होगी। और वो जो टेस्ट की डिस्कशन का लिंक है वो जो मैंने आपको एक और वेबसाइट बताई हुई है, ऑनलाइन वालों से भी बात नहीं करा, फिजिकल वालों से, तो वो वहाँ पे मैं इंशाल्लाह उसका लिंक भी शेयर कर दूंगा ताकि आप वो टेस्ट की डिस्कशन अटेंड कर सकें। तो यार ये भी हिम्मत करके ना 15-20 मिनट आराम से तसल्ली से बेड पे लेट के आपने टेस्ट की डिस्कशन भी ज़रा जो है यूट्यूब पे सुन लेनी है। अच्छा तो वापस आ जाओ यार, ये लेकिन मुझे याद करा देना, सना मैं भूल जाऊँ। आ, अच्छा भाई, अब ना एंट्रीज ज़रा नज़र मार लेते हैं। एंट्रीज पे मैं ना वो कल वाला जो क्लास में हम कर रहे थे, मैं उसकी जो है वो तस्वीर खींच लाया था, तो ये देखें, थोड़ा सा टाइम आ रहा है लेकिन मैनेज हो जाएगा। सबसे पहले साल आपने प्लांट खरीदा, फिर आपने तीस सौ सात को डेप्रिसिएशन चार्ज की, अभी जो मैंने सारा बताया तीस सौ सात को डेप्रिसिएशन चार्ज की, तीस सौ आठ को मैंने ये जगह इसलिए छोड़ दी कि डेप्रिसिएशन में कई दफा ज्यादा डेप्रिसिएशन पड़ी होती है। तीस सौ आठ को आपने फिर डेप्रिसिएशन चार्ज की, लेकिन रीवैल्यू भी किया, और रिवैल्यूएशन की दो एंट्री होती है, वार्म अप की एंट्री और रिवैल्यूएशन की एंट्री। फिर तीस सौ नौ को आपने सिर्फ डेप्रिशिएट किया, तीस सौ दस को आपने डेप्रिशिएट भी किया और रिवैल्यू भी किया, और तीस सौ ग्यारह को आपने सिर्फ डेप्रिशिएट किया। डेप्रिसिएशन आम हालात वाली है नाइन, आम हालात वाली कितनी डेप्रिसिएशन है? नाइन, आम हालात वाली डेप्रिसिएशन नाइन। ये डेप्रिसिएशन में सस्तापन है, नौ की बजाय आठ है, तो कोई एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन का चक्कर नहीं है, इसलिए ये सरप्लस डेबिट रिटर्निंग क्रेडिट वाली एंट्री नहीं की। इधर डेप्रिसिएशन में एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन है तो इसलिए डेप्रिसिएशन में महंगापन है, तो ये वाली एंट्री भी की। तो ये एंट्रीज का एक पैटर्न था। अच्छा, अब कुछ चीजों की एंट्री ना नहीं करनी, किन चीजों की एंट्री नहीं करनी वो पहले मैं यहां से आपको रिवाइज कराता हूं, फिर मैं सोच रहा हूं प्रॉपर तरीके से ना इसका सोल्यूशन खोल के आपको रिवाइज करवाऊं। यार एंट्री किस चीज की नहीं करनी ये जरा आपने देखते रहना है। डेप्रीसिएशन मैं जरा हर जगह हाईलाइट कर रहा हूं, डेप्रीसिएशन, डेप्रीसिएशन मैंने हर जगह हाईलाइट कर दिया। डेप्रीसिएशन में जब सस्तापन पड़ा हो तो पी एंड एल की ये वाली एंट्री मैंने कहा नहीं करनी, पहली बात। डेप्रीसिएशन में जिस वक्त सस्तापन पड़ा हो तो ये वाली एंट्री नहीं करनी, वही पी एंड एल के नीचे वाली। डेप्रीसिएशन में जब महंगापन पड़ा हो तो महंगे पन पड़े होने की सूरत में आपने ये टैक्स वाली जो एंट्री नेगेटिव है ये नहीं करनी, ये डेफर्ड टैक्स के अकाउंट में ऑटोमेटिकली हो जाती है। तो ये जबानी जबानी याद करो। डेप्रिसिएशन में जब सस्तापन पड़ा हो तो पी एंड एल के नीचे वाली फिगर की एंट्री नहीं करनी, और डेप्रिसिएशन में जब महंगापन पड़ा हो तो ये वाली एंट्री। अच्छा, अब दो चीजें और थी वो मैं आपको इंशाल्लाह बताता हूं, ये आपने याद रखनी है, एंट्री किस किस की नहीं करनी। हाँ, मैं ये कह रहा था, मैं सोच रहा हूं कि बजाय कि हम इधर उधर करें, बड़ा सॉफ्ट खूबसूरत तरीके से ना इस सवाल को दोबारा खोलते हैं। कौन सा क्वेश्चन था? सत्ताईस, ट्वेंटी एट। तो इस सवाल को खोल के जबरदस्त तरीके से ना ऐसे ओ माशाअल्लाह किस्म का, हाँ यार हमारे पास कोई मसला नहीं, व्हाइट बोर्ड की तस्वीर अगर हमने नहीं भी ली थी तो हमारे पास ये वर्किंग मौजूद है। अब ना मैं हाईलाइट करने लगा हूं जरा ग्रीन हाईलाइटर से। डेप्रीसिएशन में, डेप्रीसिएशन में, डेप्रीसिएशन में, ये अब आप खोल लो पेज किताब का 314, और ये पक्का पक्का जो है ना यहाँ पे कोई हाईलाइटर अगर अल्लाह करे आपके घर में हो तो कमाल ही हो जाए। डेप्रीसिएशन में जब सस्ता पाने तो इसकी एंट्री नहीं करनी, इस वन की, देखना देखना, ये वाला वन। डेप्रिसिएशन में जब सस्तापन है तो इसकी एंट्री नहीं करनी, और डेप्रिसिएशन में जब महंगापन हो तो इस पॉइंट फोर की एंट्री नहीं करनी। जीरो पॉइंट फोर जो आपको नजर आ रहा है ये वाला, इसकी एंट्री नहीं करनी। ये पहली बनी नहीं आपकी, ये पहली बात होगी पक्की ठक्की। नेक्स्ट, अब मोहतरम अगली बात आपने गौर से सुननी है। इस टॉपिक में करंट टैक्स की वर्किंग में कोई नई चीज हम लेके गए थे? यस। इस टॉपिक में डेफर टैक्स की वर्किंग में हम कोई नई चीज लेके गए थे? यस। डेफर टैक्स के टी काउंट में क्या नई चीज जानी है और करंट टैक्स की वर्किंग में क्या नई चीज जानी है, अब ये सुनना। अब मैंने ग्रीन हाईलाइटर मिटा दिया है और मैंने आपको बता दी है किन चीजों की एंट्री नहीं होनी, किन चीजों की एंट्री नहीं होनी, ये अलग बहस है। अब अगला, अगला मैं आपसे क्या बताने लगा हूं, डेफर टैक्स के टी काउंट में और बोलो बोलो करंट टैक्स की वर्किंग में क्या जाना है। उसके लिए आपने बड़े शौक से ना मेरे साथ मुतवज्जे रहना है। उसके लिए ना मैं डेप्रिसिएशंस को ग्रीन से हाईलाइट किया था, अब मैं ना रीवैल्यूएशन सरप्लस को हाईलाइट करने लगा हूं येलो से। रीवैल्यूएशन सरप्लस ढूंढो ढूंढो, मिल गया सर। रीवैल्यूएशन सरप्लस ढूंढो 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 ढूंढो, सरप्लस है या लॉस है, ढूंढो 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 ढूंढो। क्लियर? क्या क्या ढूंढ लिया? रिवैल्यूएशन सरप्लस, रिवैल्यूएशन लॉस। अब आपने ना जनरल एंट्री पहले जहन में सोचनी है, फिर आपने पोस्टिंग करनी है। अच्छा, वार्म अप की एंट्री छोड़ो, accommodation debit asset credit, plant credit, P and L debit. तो बताओ पी एंड एल डेबिट। अब जरूरी तो नहीं जनरल एंट्री से हम करंट टैक्स की वर्किंग बनाए, हमें इस वर्किंग से भी करंट टैक्स की वर्किंग आनी चाहिए। तो plant credit, P and L debit, loss record कर लिया अकाउंटिंग वालों ने, टैक्स वाले कहेंगे हम रिवैल्यूएशन लॉस को नहीं मानते। तो इस आठ को मैं ऐड करूंगा, लेकिन यार मैं कहां ऐड करूं इस आठ को, मेरे से तो तीस जून दो हज़ार आठ की वर्किंग मांगी ही नहीं करंट टैक्स की, कल मैंने आपके सामने की थी, तीस जून आठ की वर्किंग मांगी नहीं करंट टैक्स की। तो एक तो करंट टैक्स में ये जाना है, लिख लिया आपने अपनी बुक पे, करंट टैक्स में ये जाना है, लेकिन करंट टैक्स की वर्किंग मेरे से मांगी ही नहीं, बोलो मांगी ही नहीं। एक तो करंट टैक्स में ये आठ जाना है। अच्छा, करंट टैक्स में क्या जाना है और डेफर टैक्स के टी अकाउंट में क्या जाना है, इसके लिए रिवैल्यूएशन सरप्लस या रिवैल्यूएशन लॉस जहां जहां लफ्ज नजर आ रहा है उसको हाईलाइट करना है, और किसकी एंट्री नहीं करनी उसके लिए सिर्फ डेप्रिसिएशन की लाइन के आगे मैंने कुछ किया था। और ये कल होमवर्क का सवाल करके आना, फिर ये चीज होमवर्क के सवाल में भी रिवाइज करेंगे। आगे चलो, बात को खींच के रखो। इसकी मोहतरम आप मुझे जनरल एंट्री बताएं। ये, ये कॉलम तो एग्जिस्टेंस लूज कर गया, इसकी जनरल एंट्री बताएं, ये जो येलो वाला है, plant debit, P and L credit, DTL credit और revaluation surplus in OCI credit. अब करंट टैक्स की वर्किंग में क्या जाना है और डेफर्ड टैक्स के टी अकाउंट में क्या जाना है, ये आप मुझे बताओगे। करंट टैक्स की वर्किंग में क्या खुशी रिकॉर्ड हुई छह की? खुशी को उल्टाने की जरूरत है क्योंकि टैक्स वाले रिवैल्यूएशन गेन को नहीं मानते। खुशी को उल्टाएं के साइन से, लेस के साइन से उल्टाएं, तो क्यों ना हम करंट टैक्स की वर्किंग इधर ही हुई हुई देख लें। ये वर्किंग वन हुई हुई है, माइनस हुआ है सिक्स, बाकी तो अकाउंटिंग डेप्रिसिएशन और टैक्स डेप्रिसिएशन। और डेफर्ड टैक्स के टी अकाउंट में क्या जाना है, वो दो इशारिया चार जाना है। डीटीएल अकाउंट में क्रेडिट साइड पे टू पॉइंट फोर जाना है, डीटीएल में क्रेडिट साइड पे टू पॉइंट फोर जाना है। डीटीएल का अकाउंट शुक्र है तो ऊपर बना हुआ है, ये डीटीएल के अकाउंट की क्रेडिट साइड पे टू पॉइंट फोर जा रहा है। I think everyone sitting in home and everyone sitting in class now should feel comfortable. अब उसे कंफर्टेबल होना चाहिए, हो जाना चाहिए। किस किस की एंट्री नहीं करनी, ये मैंने डेप्रिसिएशन को ग्रीन से हाईलाइट करके आपको समझा दिया। और करंट टैक्स में क्या जाना है वर्किंग में, और डेफर्ड टैक्स के टी काउंट में क्या जाना है, ये मैंने आपको समझा दिया रिवैल्यूएशन लॉस या रिवैल्यूएशन सरप्लस वाली लाइन को हाईलाइट करके। लेकिन ऐसे हाईलाइट करने से काम नहीं चलेगा, जुबानी जुबानी ना पेपर में एंट्री रिवाइज करनी पड़ेगी। तो ये आठ रुपए जाने हैं करंट टैक्स की वर्किंग में, और ये छह रुपए जाने हैं करंट टैक्स की वर्किंग में, ये छह भी जाने हैं करंट टैक्स की वर्किंग में, और ये दो इशारिया चार डेफर्ड टैक्स के टी अकाउंट में जाएगा। अब ये रट्टा नहीं मारना, एंट्री करनी है पेपर में, तो फिर यहां से ये बात याद रहेगी। ये दो इशारिया चार डेफर्ड टैक्स के टी अकाउंट में जाएगा। क्लियर? अच्छा यार, कल जाते जाते ना सारे सालों की करंट टैक्स की एंट्रीज तो नहीं हो सकती थी क्योंकि प्रॉफिट्स अवेलेबल नहीं थे, लेकिन सारे सालों की डेफर्ड टैक्स की एंट्रीज हो सकती थी। तो डेफर्ड टैक्स की एंट्रीज करने के लिए हमें ये डेफर्ड टैक्स के टी अकाउंट के कैरी डाउन अवेलेबल थे, ये कल मैंने आपको लिखवा दिए थे। अब एंट्रीज जरा आप बोलनी शुरू करो। अच्छा, इसमें एंट्रीज जब मैं बोलनी शुरू करूंगा तो ये देखो पहले साल की D T debit D T L credit, तो ये एंट्रीज में ये तीस सात में ना आ, असल में कोई अकाउंटिंग और टैक्स वालों में इख्तलाफ नहीं था, इस वजह से शायद वो नहीं आया हुआ। तीस सात में इख्तलाफ नहीं था, तो इसलिए तीस आठ में डायरेक्ट मैंने एंट्री की हुई है। तीस आठ में, तीस आठ में एंट्री देखो डेफर्ड टैक्स की, जल्दी जल्दी जल्दी, वो जगह छोड़ी हुई थी कल। डेफर्ड टैक्स की एंट्री तीस सात के साल में, ये देखो यार, नहीं ये सात के साल में, तीस सात के साल में एंट्री है थ्री पॉइंट सिक्स की, ये थ्री पॉइंट सिक्स की, ये एंट्री क्या है, D T debit D T L credit three point six की। मुझे लगता है ये तीस नहीं नहीं अकाउंटिंग और टैक्स वालों में फर्क था, बिल्कुल डेफिनेशन डिफरेंट थी। तो हाँ यार ये एंट्री तो हमने मिस कर दी हुई है सोल्यूशन में। पेज थ्री इलेवन पे आओ, पेज थ्री इलेवन पे यहाँ एक एंट्री डालो, डेफर्ड टैक्स एक्सपेंस डेबिट और डेफर्ड टैक्स लाइबिलिटी क्रेडिट, कितने से यार थ्री पॉइंट सिक्स से, ये वाली। अच्छा ऐसा करते हैं डीटी की जो जो एंट्री करनी है ना, मैं उसे हाईलाइट कर लेता हूँ। ये देखो स्काई ब्लू से डीटी की जो जो एंट्री करनी है उसे हाईलाइट कर लेता हूँ। ये एक डीटी की पहले तीस सात की एंट्री, तीस आठ की, बाकी एक एरर थी, आपने तीस नौ में कल क्लास में बताया था एक एरर थी, तो एरर को सही कर लिया था हमने। ये तीस नौ के साल में, ये तीस दस के साल में और ये तीस ग्यारह के साल में। अब एंट्री बताओ तीस सात के साल में, D T E debit, D T L credit. ये एंट्री जब मैं तीस सात में देखने आया तो अनलकीली मिसिंग थी, कितने अमाउंट से? थ्री पॉइंट सिक्स, तो ये मैंने कर ली। अब मैं तीस आठ पे आता हूँ, तीस आठ पे D T L debit, D T credit one point zero four, ये देख लो, D T L debit, D T credit, D T L slash A वो आपकी मर्जी है क्योंकि बीच में कहीं एसेट भी बन गया शायद ये, तो D T L slash A ऊपर कर सकते हो, बट टी ई सही होना चाहिए, इधर स्लैश ए लिखने में कोई हर्ज नहीं। और तीस सौ नौ में वन पॉइंट फोर वन से, लेकिन ये एंट्री आप सही करनी पड़ेगी यार, क्योंकि कल आपने मुझे सही करा दी थी तीस सौ नौ के साल में। असल में ये एंट्री बन रही है डी टी ई डेबिट और डी टी एल क्रेडिट, तो ये एंट्री यहाँ भी सही करनी पड़ेगी। डेफर टैक्स एक्सपेंस डेबिट और डेफर टैक्स लाइबिलिटी या एसेट क्रेडिट, जो भी है लाइबिलिटी एसेट स्लैश डाल के कर सकते हैं। अल्लाह का शुक्र आगे सही है सारी एंट्रीज। तीस सौ दस में आओ, टू पॉइंट एट नाइन से रिकॉर्ड करनी है एंट्री, रिकॉर्डिंग है और इधर रिवर्सल है, यानी इधर T E debit deferred tax और T L debit T E credit, इधर रिकॉर्ड करनी है उधर उल्टानी है, उल्टी करनी है। ये रिकॉर्ड कर दी हमने टू पॉइंट एट नाइन से D T debit D T L credit, और ये हमने उल्टा दी D T L debit D T credit. तो ये डेफर टैक्स की एंट्री थी जो कल जाते जाते मेरे से रह गई थी। करंट टैक्स की एंट्रीज मैं सारे सालों की इसलिए नहीं कर सकता कि करंट टैक्स की एंट्रीज आखिरी दो साल की होनी है। तो ये जो जगह खाली थी हमने छोड़ी हुई थी, ये जगह खाली छोड़ी हुई थी, ये कल आपको याद होगा कि ये किस लिए खाली छोड़ी थी। इन तीनों सालों में मैंने कहा था करंट टैक्स की एंट्री नहीं हो सकती क्योंकि डेटा अवेलेबल नहीं है, लेकिन यार इन इन सालों में करंट टैक्स की एंट्री तो हो सकती है ना आखिरी दो सालों में। आखिरी दो सालों में बोलो बोलो कौन सी एंट्री हो सकती है? करंट टैक्स की। और इस साल में, इस साल में, इस साल में और इस साल में किस किस की एंट्री हो सकती है? डेफर टैक्स की। ये आप वो कल वाला जो अभी मैंने एंट्री दिखाई है वो देख के बेशक इधर आप लिख लेना, बल्कि यहाँ लिख लो। ये सीटी कितना है? दो हज़ार दस का twenty one point one one, और ये जो दो हज़ार ग्यारह का है कितना है?
Twenty one point one thirty three point zero
thirty three point, उल्टा तो नहीं लिखवा रहे, सही लिखवा रहे हो ना? और फिर उसके बाद जो है वो डेफर टैक्स की एंट्रीज पाँचों साल, एक दो तीन चार, पाँचों सालों की मैंने भी आपको दिखा दी है। चलें जी, it is over now. अब ऐसा करते हैं यार, इसी के ना रिवीजन करते हैं, शुरू करें जी। आज का सवाल, आज का सवाल है यार question number twenty seven, question number twenty seven.
ऑन यकम जनवरी 2014, यकम जनवरी 2014 को मुझे बता दो कि वो, अ, कौन सा है, पेज कौन सा है? हाँ जी, 275। ऑन यकम जनवरी 2014 Omega Chemicals Limited change its valuation model from cost to revaluation. अच्छा, यकम जनवरी 14 को इसने मॉडल चेंज किया है, तो क्या मतलब है? यकम जनवरी 14 से पहले इसका यही मॉडल था या यकम जनवरी 14 से पहले कोई और मॉडल था? कॉस्ट मॉडल था। तो यकम जनवरी 14 से हमने कौन सा मॉडल स्विच कर गया? The following information pertains to its buildings as at यकम जनवरी 2014। ये डेटा इसकी बिल्डिंग से रिलेटेड दिया गया है और किस दिन दिया गया मोहतरम? एज एट यकम जनवरी 14। यकम जनवरी 14 को ये दिया गया इसकी बिल्डिंग का डेटा। अम, इस लाइन का क्या मतलब है? Estimated useful life as originally estimated, यानी शुरू में जब ये खरीदा गया था एसेट तब इसकी लाइफ कितनी समझी गई थी? 25 साल। अच्छा मुझे बता दो इस एसेट की कॉस्ट कितनी है? 164.5। आज तक कितना डेप्रिशिएट हो चुका है? कब तक? यकम जनवरी 14, एज एट लिखा हुआ है ना, यकम जनवरी 14 या 31/12/13, जो भी आप पसंद करो, 31/12/13। Revalued amount as per valuation report as at यकम जनवरी 14। इसके साथ कहीं स्लैश 31/12/13 ना लिख लेना, ये यकम जनवरी 14 ही है, क्योंकि रिवैल्यू हमारे साल के शुरू में हो रहा है, क्योंकि सवाल की पहली लाइन में लिखा हुआ है ऑन यकम जनवरी चेंज वैल्यूएशन मॉडल, क्योंकि रिवैल्यूएशन की डेट अगर ईयर एंड की डाल दी या स्टार्ट ऑफ ईयर की डाल दी तो एंट्रीज में फर्क पड़ जाता है, तो इसलिए यहाँ कोई गड़बड़ ना करना कि स्लैश 31/12/13 समझने के लिए लिख रहे हो, बिल्कुल नहीं लिखना। ऑन यकम जनवरी we change valuation model, इसका मतलब है बिफोर यकम जनवरी तो ये मॉडल नहीं था। तो ये किस दिन की मार्केट वैल्यू है? यकम जनवरी 14 की। क्या है? Fair value. अच्छा जी, अब बता दो यार, ये सवाल कोई चलता चलाया सवाल इसने दिया है या पहले साल से डेटा दिया है? चलता चलाया सवाल दिया है। चलता चलाया सवाल यहां से साबित हो रहा है कि अकॉमोडेशन दी हुई है, इसका मतलब है खुद भी ये कई सालों से डेप्रिशिएट कर रहा है। ऑन यकम जनवरी 14 ओमेगा ने मॉडल चेंज किया है कॉस्ट से रिवैल्यूएशन का, उन एसेट्स का डेटा ये अवेलेबल है। इसका मतलब है कि यकम जनवरी 14 is not date of purchase of building. अगर यकम जनवरी 14 purchase of date of purchase of building होती तो बिल्डिंग्स पे डेप्रिशिएट ना हो रही होती। अच्छा यार, एक बात ये बताओ, ऐसी एक बात पूछ रहा हूं, क्या मैं अंदाजा लगा सकता हूं कि ये इनको, इनको मैंने खरीदा कब था बिल्डिंग्स को? ये एक बहस है जो इंट्रो एफ आर वन की क्लास के अंदर होती थी कि क्या मैं अंदाजा लगा सकता हूं कि मैंने इन बिल्डिंग्स को कब खरीदा था? क्या मैं अंदाजा लगा सकता हूं? बताना है, शर्माना नहीं है। ये बताओ एक साल की डेप्रिसिएशन है या ये कई सालों की डेप्रिसिएशन है? बोलो बोलो, ये एक साल की डेप्रिसिएशन है या कई साल की डेप्रिसिएशन है? कई साल की। अक्यूमुलेटेड का क्या मतलब होता है? कई साल की। यकम जनवरी चौदह की भी या फिर इकतीस बारह तेरह की। यहां तो लिख लो, खैर है, यहाँ इकतीस बारह तेरह स्लैश डाल के लिखने में कोई मसला नहीं, क्योंकि ये तो ब्रॉट डाउन है, ये पिछले साल का कैरी डाउन होगा। अच्छा, ये कितने सालों की डेप्रिसिएशन है, ये जरा मैं चेक करना चाहता हूँ। उसका ना एक शॉर्टकट है, एक अकाउंटिंग के टीचर ने बताया हुआ था। कॉस्ट के एसेट की
One sixty four point five
164.5, लाइफ कितनी है?
twenty five
25 years. One year depreciation, यानी मुझे एक साल की डेप्रिसिएशन बताओ कितनी आई। इससे पहले तो 25 साल पे डेप्रिशिएट हो रहा होगा ना, 25 years, 164.5 cost divided by life is equal to
six point five six point five eight five eight
6 point, ये 6.58 क्या है यार?
एक साल के लिए
एक साल की डेप्रिसिएशन। और ये एक साल की डेप्रिसिएशन है छब्बीस चार या तीन दो या कई सालों की?
कई साल
हमें किताब के पेज 275 पे ये एक साल की डेप्रिसिएशन है या कई सालों की? कई सालों की। अब जरा हिम्मत करो यार, हिम्मत करके एक चीज बताओ कि अगर मैं, अगर मैं ये आपसे कहूं कि अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन का मतलब होता है एक साल की डेप्रिसिएशन जरब नंबर ऑफ ईयर्स यूज्ड, ऐसा ही है। देखो ना, एक एसेट है, आपने सौ रुपए का लिया, दस रुपए डेप्रिशिएट किया, दस रुपए डेप्रिशिएट किया, तो अकमुलेट होके कितनी डेप्रिसिएशन आई हुई है? बीस। तो अब ये बीस अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन है, तो अगर मैं दस को पकड़ के दो से मल्टीप्लाई कर दूं तो भी तो बीस आ जाएगा। मुझे ये बता दो ये क्या डेप्रिसिएशन है, ये एक साल की डेप्रिसिएशन है या कई सालों की? एक साल की। और ये जो डेप्रिसिएशन है ये एक साल की है या कई सालों की? कई सालों की डेप्रिसिएशन। अब आप मुझे बताओ कई सालों की डेप्रिसिएशन कितनी है? 26.32 एक साल की।
six point
तो अब मुझे पता चल जाएगा कितने ईयर से मैंने खरीदा हुआ है, कितने साल हो गए खरीदे हुए। तो मुझे बता दो कितने ईयर्स हो गए खरीदे हुए। 26.32 डिवाइड बाय 6.58,
four
4 years, 4 years हो गए मैंने इस बिल्डिंग को बाय किया हुआ है। देखो ना, एक साल की डेप्रिसिएशन है 6.58, तो चार साल की डेप्रिसिएशन है 26.32। तो ये मोहतरम डिस्कशन इंपॉर्टेंट थी, इसलिए इंपॉर्टेंट थी कि जितने साल गुजर गए हैं ना उसकी बुनियाद पे फिर अगले सालों में हमने रिमेनिंग लाइफ निकाल के सवाल शुरू करना है। तो इसलिए लाइफ ऑलरेडी पास्ट जरूरी थी। और एक फीलिंग लाओ वैसे भी कि 164.5 की फिगर ने 25 साल डेप्रिशिएट होना है, तो अभी सिर्फ चार साल डेप्रिशिएट हुई है, इसलिए 26.32 है। अगर कोई 20-22 साल डेप्रिशिएट होगी होती ना तो ये 164 इधर होता, इधर 150 या पता नहीं कितना होता, अच्छी हैवी फिगर होती। तो 164 की कॉस्ट है, थोड़ी सी डेप्रिसिएशन उसके सामने नजर आ रही है, इसका मतलब है 25 साल में से भी कितने साल इस्तेमाल हुआ है, चार साल। अब आप लोग तो कह रहे होंगे सर आपने ऐसी में चक्करों में डाला, हमने तो, हम तो माशाल्लाह समझदार लोग हैं। 26.32 को हमने वैसे भी डिवाइड कर देना था 6.58 से, इस चक्कर में आपको डालने की जरूरत नहीं थी। अगर 26.32 को मैं डिवाइड करूं किससे, जैसे देखो सौ रुपए का एसेट खरीदा, दस दस रुपए डेप्रिशिएट किया है, अगर आप 20 को डिवाइड करो एक साल के डेप्रिसिएशन से, चलो इसको छोड़ो, ज्यादा अच्छी मिसाल, अगला साल और डालो, अगर मैं 30 को, 30 का रिडक्शन है, अगर 30 को डिवाइड करूं 10 से तो पता चल जाता है कितने साल हो गए ऐसे खरीदे हुए, तीन साल। तो अगर कम रिडक्शन को एक साल के रिडक्शन से डिवाइड कर दें तो क्या पता चल जाएगा, नंबर ऑफ ईयर्स। तो नोट कर लो, तो कितने साल पहले से ये बिल्डिंग खरीदी है मोहतरम, चार साल हो गए हैं, नोट करें। ओके आगे चलें जी। यार ये आ, ऐसे ही आपसे मैं बात कर रहा हूँ, वैसे कोई इतनी इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है ये इतनी। वैसे डेट ऑफ परचेज बता दो फिर क्या बनी। चौदह का साल ना गिनना, यकम जनवरी चौदह पे मैं खड़ा हूँ, ये यकम जनवरी चौदह की अकाउंट डेप्शन है, तो चौदह का साल ना गिनना, चार साल डेप्रिशिएट हुआ है, तेरह में हुआ होगा, चार साल पीछे चलो, चौदह में नहीं हुआ, चौदह तो हमारा साल है, तेरह में हुआ होगा चार साल, बारह में, ग्यारह में और दस में। तो बताओ कब खरीदा होगा, यकम जनवरी दस, यकम जनवरी दस से जरा आगे चल के देखो, पूरा दस, पूरा ग्यारह, पूरा बारह, पूरा तेरह, तो पूरा तेरह डेप्रिशिएट हुआ है, यानी दस में भी डेप्रिशिएट हुआ, ग्यारह में भी, बारह में भी, तेरह में भी, और हमें लाके किसी ने छोड़ दिया यकम जनवरी चौदह, यकम जनवरी चौदह। तो डेट ऑफ परचेज इसकी यकम जनवरी दस है। क्लियर? अब यार हमें पागलों की तरह आगे छोड़ो, आगे छोड़ो, हमें पागलों की तरह ये काम करने की जरूरत नहीं है कि हम ये काम तो करना है डेट डिस्क्रिप्शन वाला, लेकिन एक और काम मैं आपको दिखाने लगा हूं, डेट डिस्क्रिप्शन और एसेट और रिवैल्यूएशन, सरप्लस और प्रॉफिट एंड लॉस और टैक्स और नेट सरप्लस। अब ना हमें पागलों की तरह ये काम करने की जरूरत नहीं है कि हम जो है वो यहाँ लिखें यकम जनवरी दस को एसेट खरीदा, कितने रुपए का?
One one sixty four point five.
164.5 को। फिर डेप्रिशिएट हुआ 10 के साल, फिर डेप्रिशिएट हुआ 11 के साल, फिर डेप्रिशिएट हुआ 12 के साल, फिर डेप्रिशिएट हुआ 13 के साल, और फिर मैं पहुंचूं डब्ल्यू डी वी पे यकम जनवरी 14 की। हमें ऐसे सवाल करने की जरूरत नहीं है। क्यों? क्योंकि उसने कॉस्ट भी दे दी और चार सालों की इनकम डिडक्शन खुद ही दे दी है। और सवाल की रिक्वायरमेंट है कि साल का सवाल सॉल्व करना है 2014 का। 2014 की जनरल एंट्रीज करनी है और 2014 का टैक्स का नोट बनाना है। क्लियर? तो मोहतरम ऐसे आप मुझे सोचने की जरूरत नहीं है। मैं क्या करूं, मैं सिर्फ 14 की वर्किंग ही कर लेता हूं और 14 की वर्किंग के लकीली मुझे बीडीज अवेलेबल हैं। इसको छुपा दो अभी। ये डब्ल्यू डी वी आएगी तो मार्केट वाली से कंपेयर होगी ना। ओ भाई डब्ल्यू डी वी होगी तो आसमानों पे लेके जाएंगे ना, या जमीन पे लेके आएंगे। डब्ल्यू डी वी होगी तो लेके जाएंगे ना। तो पहले डब्ल्यू डी वी चाहिए तो फिर ही आसमानों पे लेके जाना है ना उसको। तो डब्ल्यू डी वी तो पहले निकाल लो ना। तो डब्ल्यू डी वी यकम जनवरी 14 की क्या निकल आएगी? क्या आप एग्री कर रहे हो कि अगर मैं 149 को छोड़ो यार, क्या आप एग्री कर रहे हो 164 में से 26.32 माइनस कर दूं तो it is my W D V. Clear? चलें डस्टर। तो यकम अभी ना देखो इधर, मैंने नीचे सवाल नहीं पढ़ा, अभी ये डब्बा ही मेरे सामने है। तो मैं यकम जनवरी 14 के डब्ल्यू डी वी से सवाल शुरू कर देता हूं, जिसे आप इकतीस बारह तेरह भी कह सकते हो, यकम जनवरी 14 भी कह सकते हो, वो आपकी मर्जी है। बल्कि ज्यादा अच्छा ना इकतीस बारह तेरह ही है। इकतीस बारह तेरह को डब्ल्यू डी वी निकली होगी, डब्ल्यू डी वी निकली होगी। तो मैं पहली दफा सवाल, अ, क्लास में कॉस्ट की बजाय डब्ल्यू डी वी से शुरू कर रहा हूं। अच्छा जी, कॉस्ट बोलो 1, हाँ स्लैश यकम जनवरी 14 लिखने आपकी मर्जी है, कितना?
One sixty four point one sixty four point five. Four point five.
164.5 minus चार सालों के depreciation
Twenty six point three two. Three two.
26.32, जवाब
One thirty eight point one eight. One eight.
138.1। ये क्या आ गई?
W D V.
W D V किस वक्त की?
यकम जनवरी
यकम जनवरी 14 की। यकम जनवरी 14 की डब्ल्यू डी वी आ गई। इस डब्ल्यू डी वी को बताओ यकम जनवरी 14 की फेयर वैल्यू से कंपेयर करेंगे, वो कितनी है? 149.94। सारी बिल्डिंग्स हमारी ये हैं, ऑफिस बिल्डिंग्स। ओके, यकम जनवरी 14 हमारे साल के पहले दिन रिवैल्यू हो रहा है या पिछले साल के आखिरी दिन? हमारे साल के पहले दिन। बोलो जी रिवैल्यूड अमाउंट जल्दी बोलो।
one forty nine point nine four. Nine four.
149.94। अब बताओ बीवी को आसमानों पे ले जाएं, 138 से 149.94 पे ले जाएं, तो मुझे बता दो कि आसमानों पे लेके जाएं तो कितना फायदा आया?
Eleven point seven.
Revaluation surplus balancing 11.6।
Eleven point seven six. Seven six.
अभी दीवार लगा दो, आगे कुछ नहीं करना।
Seven six.
11.76। चलें जी, यहां तक नोट कर लें, आपने दीवार नहीं लगानी।
क्लियर? चलें जी आगे आ जाओ भाई। अब मोहतरम आगे सवाल पढ़ते हैं। सवाल क्या कहते हैं? As per the report of the professional valuer, professional valuer की रिपोर्ट के मुताबिक there was no change in life of the buildings. यार इसका मतलब ये है कि लाइफ टोटल जो ओरिजिनली एस्टिमेट की थी वो 25 है और 25 ही है, लाइफ में कोई तब्दीली नहीं है, यानी टोटल लाइफ स्टिल 25 है। रिमेनिंग तो मैं निकालूंगा। इस लाइन का मतलब होता है टोटल लाइफ स्टिल 25 है, there is no change in estimate of life, total life still 25 है। आगे चलें, ऑन मिड ऑफ ईयर, हाँ बिल्कुल mid of year, on mid of year one of the buildings, one of the buildings costing 33 million was sold for 30 million. इस लाइन को मैं काट रहा हूं फिलहाल। एक बिल्डिंग जिसकी कॉस्ट कितनी है? 33, कितने की बेच दी? 30 की बेच दी। ऑन यकम जनवरी 14, साल के पहले दिन, WDB before revaluation, इस बिल्डिंग की WDB before revaluation and revalued amount on यकम जनवरी 14, याद रखना, of the sold building amounted to 27.72 and 31.92. Now, what is this 27.72 and 31.92? This is the data on यकम जनवरी 14. ये WDV है यकम जनवरी 14 की और ये फेयर वैल्यू है यकम जनवरी 14 की। ये सारी बिल्डिंग्स की या एक बिल्डिंग की? इधर आओ, ये तो सारी बिल्डिंग की बीवियां हैं, सारी बिल्डिंग की बीवियां हैं, सारी बिल्डिंग की बीवियों को हम आसमानों पे ले गए थे। उन सारी बिल्डिंग की बीवियों में से एक बिल्डिंग की बीवी की बात हो रही है जिस बिल्डिंग को हमने बेचा है। ऑन यकम जनवरी 14 बीवी बिफोर रिवैल्यूएशन, ऑन यकम जनवरी 14, ये मैंने कॉस्ट और सेल प्राइस कटवा दी है। ऑन यकम जनवरी 14 बीवी before revaluation and market value before market value on यकम जनवरी 14 वाज रुपीज 31.92। अच्छा यार मुझे एक चीज बताओ, ये मैंने आपके सिर्फ समझने के लिए रेड मार्कर से लिख रहा हूं, ये पेपर में लिखना नहीं है।
ये सारी बीवी हैं, इसमें उस बिल्डिंग की बीवी भी पड़ी होगी। यहां ना देखना, इस, इसमें से मैं बता रहा हूं कुछ अलग करके एक चीज है, ठीक है। ये सारी बीवियां हैं, इन सारी बीवियों में एक वो बिल्डिंग की बीवी भी पड़ी होगी जो बिल्डिंग बिक गई है, उसकी बीवी यकम जनवरी चौदह की दे रहे हैं। इकतीस बारह तेरह तो एक ही बात होती है ना। ऑन यकम जनवरी चौदह बीवी बिफोर रिवैल्यूएशन ऑफ बिकी हुई बिल्डिंग अमाउंटेड टू 27.72।
Twenty seven.
कितनी है जी ये?
Twenty seven point seven two.
27.72। और
Revalue.
आगे चलें जी। And revalued amount of the of the बिकी हुई बिल्डिंग वाज रुपीज 31 पॉइंट On यकम जनवरी चौदह कितनी है?
Nine two. Thirty one point nine.
31.9। एग्री कर रहे हो? सही, सही लिख रहा हूं? सही लिख रहा हूं?
जी।
सही लिख रहा हूं? वो बीवी है यकम जनवरी चौदह वाली, और ये क्या है?
Revalue.
Revalued amount. अब आपके जहन में सवाल आ रहा होगा कि सर ने सेल प्राइस क्यों काटी है, ये मैं थोड़ी देर में देख लूंगा, लेकिन यार कॉस्ट मुझे नहीं चाहिए, कॉस्ट मुझे नहीं चाहिए इस वक्त 33 की। कॉस्ट इसलिए नहीं चाहिए कि यहाँ सबकी डब्ल्यू डी बीज पड़ी है ना। हाँ, इसकी कॉस्ट माइनस सबकी कॉस्ट में से सबकी कम्युलेटिव से माइनस की तो सबकी डब्ल्यू डी बी आ गई थी, लेकिन शुक्र है इसकी डब्ल्यू डी बी तो डायरेक्ट दी हुई है, तो जब इसकी डब्ल्यू डी बी डायरेक्ट दी हुई है तो इसकी डब्ल्यू डी बी निकालने की जरूरत क्या है? क्लियर? अच्छा जी, अब आप मुझे ये बताएं क्या आप थोड़ा सा गेस कर सकते हैं कि इस बिल्डिंग पे सरप्लस कितना आया होगा? थोड़ा सा गेस मार सकते हैं इस बिल्डिंग पे सरप्लस कितना आया होगा? ये मैं इन दोनों का डिफरेंस निकाल रहा हूं, कितना आया होगा, और ये सरप्लस इस सरप्लस में पड़ा है, और ये मैं, ये, ये मैं रेड मार्कर से कर रहा हूं, पेपर में नहीं करना, और ये सरप्लस इस सरप्लस में पड़ा है।
Four point two. पड़ा हुआ।
फिलहाल मैंने इसको कैसे निकाला है? बैलेंसिंग। और जैसे ये 11.76 बैलेंसिंग निकाला है, ये भी क्या निकाल लिया? बैलेंसिंग निकाल लिया। क्लियर? ओके। अब मोहतरम आगे सवाल में कुछ भी नहीं लिखा हुआ, सवाल खत्म हो गया हमारा। आगे सवाल में देख लो क्या लिखा हुआ है। OL uses straight line method of depreciation, हम स्ट्रेट लाइन मेथड यूज करते हैं from the date asset is available for use, जिस से अवेलेबल हो जाता है, और डेट ऑफ डिस्पोजल तक डेप्रिशिएट करते हैं। Revaluation is to be counted for using net replacement method, वो जो cumulative debit asset credit warm वाली एंट्री करते हैं। आगे तो टैक्स वालों की बातें लिखी हुई हैं। टैक्स डेप्रिसिएशन 10% होती है रिड्यूसिंग बैलेंस मेथड पे, full year depreciation in the year of purchase while no depreciation in the year of disposal. Applicable tax rate is, profit before tax for the year is 100 million. ये तो छोड़ो आगे डेटा। अच्छा जी, मुझे बता दो इस साल कितने इवेंट्स हुए? तीन। इस साल जो इवेंट्स हुए वो अगर मैं खुल खुला के आपसे बात करूं तो इस साल एक, दो, तीन, चार, बल्कि चार कर लो, चार इवेंट्स हुए इस साल। साल के पहले दिन सारी बिल्डिंग्स को रिवैल्यू किया, ये पहला इवेंट हुआ। दूसरा इवेंट इस साल हुआ, छठे महीने के एंड पे एक को डेप्रिशिएट करना है, वो जो बिकी है, अकाउंटिंग वालों की नजर में तो करेंगे डेप्रिशिएट, और छठे महीने के एंड पे उसको बेचना है, और बारहवें महीने के एंड पे बाकी सबको डेप्रिशिएट करना है। अब जरा इवेंट्स एक एक करके ना सोचना शुरू करो, इवेंट्स एक एक करके सोचना शुरू करो। इवेंट नंबर वन, इवेंट नंबर वन, हम कॉस्ट मॉडल से रिवैल्यूएशन मॉडल की तरफ चले गए यकम जनवरी चौदह को, ये event number one. Event number two, यकम जुलाई को एक बिल्डिंग हमने बेच दी, one of the office building, ये ऊपर लिखा हुआ है, कहाँ लिखा हुआ है, यकम जुलाई one of the office building was sold, काट दिया मैंने, वॉज सोल्ड। इसके दो असरात होंगे, यकम जुलाई तक की डेप्रिसिएशन भी निकालनी पड़ेगी और यकम जुलाई चौदह को बेचना भी पड़ेगा इसे। और ये दो इवेंट्स हो गए। और आखिरी इवेंट, जो बाकी बिल्डिंग्स है ना उनको हमें डेप्रिशिएट करना पड़ेगा। तो चार इवेंट्स बता दो क्या है।
साल के शुरू में
साल के शुरू में रिवैल्यूएशन है, वो सवाल की पहली लाइन बता रही है। साल के मिड में डेप्रिसिएशन और डिस्पोजल, और साल के एंड पे बाकी बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन।
दोबारा बाकी बिल्डिंग के
यार मुझे ना पहले ऐसा करो, आप जो बिकी हुई बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन है वो निकलवाओ साल के मिड में, तीस जून दो हजार चौदह या यकम जुलाई चौदह, जैसे भी आपने लिखना है। छह महीने के डेप्रिसिएशन आपने मुझे निकलवानी है, किस बिल्डिंग की, सारी बिल्डिंग्स की या बिकी हुई। यार मैं क्या करूं, इन फिगर्स को उठा के डेप्रिशिएट करूं या इस फिगर को, इस फिगर को उठाऊं या इस फिगर को उठाऊं?
थर्टी वन पॉइंट नाइन
किस प्राइस को डेप्रिशिएट करना है? 149.94 की टेंशन ना लें फिलहाल, ये सारी बिल्डिंग्स की डब्ल्यूडीवी है, इसको डेप्रिशिएट करूं या सिर्फ अभी मैं बिकी हुई बिल्डिंग को डेप्रिशिएट कर लूं? बिकी हुई बिल्डिंग को कितना डेप्रिशिएट करूं? छह महीने पूरा साल, छह महीने पूरा साल, छह महीने। बिकी हुई बिल्डिंग को मैं छह महीने डेप्रिशिएट करता हूं। क्लियर? बिकी हुई बिल्डिंग को मैं छह महीने डेप्रिशिएट करूंगा, लेकिन यार वो काजी क्लास में नहीं बैठा हुआ, तो डेप्रिसिएशन की डेट मिटा देते हैं, कहीं वो ऐसा ना कहे कि डेप्रिसिएशन की डेट लगाई हुई थी आपने।
जी सर।
डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करते हुए डेट को मिटा दें। फिलहाल मुझे बताओ, यकम जनवरी चौदह पे खड़े होके हमारा एसेट कितने साल इस्तेमाल हो चुका है? यकम जनवरी दस हमने डिसाइड कर लिया ना डेट ऑफ परचेज, तो पूरा दस, पूरा ग्यारह, पूरा बारह, पूरा तेरह, चार साल इस्तेमाल हो चुके हैं। और हम खड़े किस दिन है? यकम जनवरी चौदह को। तो अगर चार साल मेरा एसेट इस्तेमाल हो चुका है, टोटल लाइफ इसकी पच्चीस साल है, तो पच्चीस में से चार इस्तेमाल हो गया, तो बकाया कितनी रह गई है? इक्कीस साल। अब डेप्रिसिएशन में किसकी चार्ज करने लगा हूं? Of disposed building, disposed building की डेप्रिसिएशन चार्ज करने लगा हूं। क्लियर? किस प्राइस को खत्म करूं?
Thirty one point nine two nine two
thirty one point nine two को। कितने सालों पर? इक्कीस सालों पर खत्म। सोचा था थर्टी वन पॉइंट नाइन टू को इक्कीस सालों पे खत्म करेंगे, लेकिन ये तो एसेट ही बिक गया। लेकिन अगर मैं थर्टी वन पॉइंट नाइन टू को इक्कीस सालों से डिवाइड करूं तो ये मुझे एक साल की डेप्रिसिएशन देगा। मुझे एक साल की डेप्रिसिएशन नहीं चाहिए, मैं तीस जून चौदह पे खड़े होकर डेप्रिसिएशन निकाल रहा हूं, इसलिए मुझे सिर्फ छह महीने की डेप्रिसिएशन चाहिए। तो कितने अरसे की डेप्रिसिएशन चाहिए?
छः माह
छह महीने। यार एक और काम ना करें, आपको याद है सरप्लस के साथ वही सलूक करते थे, सरप्लस पूरा पकड़ूं या इस बिकी हुई का पकड़ूं, पूरा पकड़ूं या इस बिकी हुई का पकड़ूं, जल्दी बताओ। बिकी हुई का पकड़ूं, बिकी हुई का सरप्लस 4.2। यार ये 4.2 अगर आपको ज्यादा मसला है इसको ऐसे समझ लो, ये 4.2 इन दोनों का बैलेंसिंग आया, यही 4.2 इधर आएगा और फिर यही 4.2 इधर आ जाएगा। तो ये 4.2 असल में ना ये वाला 31.92 ये वाला और 4.2 ये वाला, ठीक है। 4.2 को पकड़ें और 4.2 को पकड़ के ये वाला 4.2, शक समझने के लिए मैं लिख रहा हूँ 4.2, ये वाला 4 प्राइस पकड़ी इधर आ गई, सरप्लस एज ऑन पकड़ा इधर आ गया। तो सरप्लस को भी खत्म करें कितने सालों पे, कि आज वो इंक्रीमेंटल ना पता नहीं चलेगी क्योंकि वो बेसिक डाटा अवेलेबल नहीं है और वो बड़ी, तो इंक्रीमेंटल आज पता नहीं चलेगी। इंक्रीमेंटल फिर निकाल रहे हैं जिस तरह हमें निकालने की आदत है। 4.2 को डिवाइड करें 21 सालों पे, लेकिन ये जो सरप्लस ट्रांसफर होगा ये तो मोहतरम ट्रांसफर होगा साल वाला, लेकिन मुझे तो 6 माह वाला चाहिए, तो 4.2 को डिवाइड करूंगा 21 से तो साल का सरप्लस आएगा। मुझे कितने महीने का चाहिए? 6 महीने का चाहिए। क्लियर? अच्छा जी, अब आप हजरात मुझे बता दें डिप्रिसिएशन कितनी आ गई?
Zero point seven six.
0.76 और गुड 0.76, और ये Calculator पे कैलकुलेट करनी जरूर है, कितनी?
Zero point one. Zero point one.
0.9। Clear? चलें यहां तक नोट कर लें। ये डिप्रिसिएशन मैंने सर किसकी निकाली है, रेड वालों की या ब्लैक वालों की?
Red one.
Black में जो रेड पड़े हुए हैं उनकी। अच्छा यार, अब आपको क्या फील हो रहा है, अब आपको क्या फील हो रहा है कि
Remaining
कितने इवेंट्स रिकॉर्ड हो गए हैं?
दो।
दो। नंबर 1, यकम जनवरी 14 को सारी बिल्डिंग्स को रीवैल्यू कर दिया, 30 जून पे खड़े होकर आधी सारी में से वो जो एक बिल्डिंग है उसे डेप्रिशिएट कर दिया। अब यार एक काम मैं पहले करूंगा, ये जो बिल्डिंग है ना, नहीं बिल्डिंग का बेचना मैं रिकॉर्ड बाद में करूंगा, एक काम मैं पहले करूंगा लगे हाथों, क्योंकि मेरा ना एक पैटर्न बना हुआ है वर्किंग का, तो एक लाइन छोड़ दी, दो तीन लाइनें छोड़ दी, एक काम मुझे पहले करा दो, 31 12 14 पे ना सारी बिल्डिंग्स जो बकाया बच गई हैं उनको रिवैल्यू, उनको डेप्रिशिएट करवा दो। और शायद आपको याद हो यार, मुझे तो याद है, शायद आपको याद हो कि जो बिकी हुई बिल्डिंग होती है उसको जब हम डेप्रिशिएट करते हैं तो उसकी 6 महीने की डेप्रिसिएशन चार्ज होती है, लेकिन बकाया पे तो पूरे साल की डेप्रिसिएशन चार्ज होगी। आप बता दें ये डेप्रिसिएशन किसके ऊपर है, ऑन रिमेनिंग बिल्डिंग्स या बिकी हुई बिल्डिंग? लेकिन आपको याद है जो रिमेनिंग बिल्डिंग्स पे डेप्रिसिएशन निकालते हैं वो डिस्पोजल्स माइनस करके निकालते हैं। ये उसी तरह की बात आपको याद होगी। Opening WDV of all assets minus opening WDV of disposals is equal to, उस फिगर के ऊपर निकालते हैं। तो ये वही ओपनिंग डब्ल्यूडीवी, वो जो सारे बकाया बिल्डिंग्स बची हैं उनके डेप्रिसिएशन हम निकालने लगे हैं। तो उनके डेप्रिसिएशन निकालने के लिए क्या करेंगे, किस प्राइस को डिप्रिशिएट करना है? ना, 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 डब्ल्यूडीवी को डिप्रिशिएट नहीं करना होता, आपको रीवैल्यूड अमाउंट को डिप्रिशिएट करना होता है। किस प्राइस को डिप्रिशिएट करना है?
Revalued amount.
149.94 को नहीं, 149.94 is opening revalued amount of all assets minus opening revalued amount of बिकी हुई बिल्डिंग्स। इसको तो डेप्रिशिएट कर दिया ना, तो अब इसको डेप्रिशिएट करें, इस प्राइस को डेप्रिशिएट करना था जी, इस प्राइस में से इस प्राइस को छह महीने डेप्रिशिएट कर दिया, इस प्राइस में से ये प्राइस माइनस करके बाकी प्राइस को जो है पूरे साल पर डेप्रिशिएट कर दें, पूरे साल पर डेप्रिशिएट कर दें। अच्छा अब मोहतरम इधर देखो, ये काजी नहीं बैठा हुआ, उसने कहना था ना डेप्रिसिएशन मिटाएं, डेप्रिसिएशन की ये फिलहाल डेट मिटा दें, डेट मिटा के रिमेनिंग लाइफ सोच लो, ये किस दिन की प्राइस है जिसे डेप्रिशिएट करने लगे हैं, यकम जनवरी चौदह की, ये किस दिन की प्राइस, ये किस दिन की प्राइस है जिसे डेप्रिशिएट करने लगे हैं, चौदह की। कितने साल हो गए इसे?
चार।
चार, बकाया कितने रह गए? इक्कीस, तो यहां भी इक्कीस साल से डिवाइड करेंगे,
तीन छः
तीस जून चौदह। अच्छा इनके लिए वैसे डेट लिखनी है तो लिख लो, इकतीस बारह चौदह। अच्छा जी बोलो one forty.
Nine point nine
remaining life जब निकाल रहे हो ना तो डेप्रिसिएशन के सामने डेट के डेट ना लिखा करो, जब रिमेनिंग लाइफ निकाल रहे हो, जब रिमेनिंग लाइफ निकल आई एक दफा तो फिर डेट देखनी है तो देख लिया करो। डिवाइडेड, हाँ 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 सबर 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 सबर, minus
thirty one
one forty nine point nine four minus thirty one point nine two, जो भी जवाब आया इसको डिवाइड कितने सालों पे करना है।
nine two
और वो जो इंटर की क्लास में पढ़ते थे opening W D V of all buildings minus opening W D V of disposals, लेकिन उसकी बजाय opening revalued amount of all buildings minus opening revalued amount of बिकी हुई बिल्डिंग। अच्छा ये क्या डेप्रिशिएट हो जाएगा? प्राइस। अब सरप्लस को भी हमने करना है ट्रांसफर रिटेन अर्निंग में, तो सरप्लस 11.76 सबका है, 11.76 में से इसका कितना है?
four point
4.2, तो 11.76 में ये 4.2 जो पड़ा हुआ है असल में ना ये वाला 4.2 है, ये वाला, ये जो 11.76 में 4.2 पड़ा हुआ है, इस 4.2 में से हमें सोचना चाहिए कि 11.76 में से 4.2 माइनस करें या 11.76 में 4.2 माइनस करें, जैसे भी कहो। तो ये सरप्लस, ये किनका सरप्लस है? सारी बिल्डिंग्स का। ये किसका सरप्लस है? बिकी हुई बिल्डिंग का। ये किसकी मार्केट वैल्यू है? सारी बिल्डिंग की। ये किसकी मार्केट वैल्यू है? तो सारी बिल्डिंग्स की मार्केट वैल्यू में से बिकी हुई बिल्डिंग की मार्केट वैल्यू माइनस कर दी। सिमिलरली सारी बिल्डिंग के सरप्लस में से बिकी हुई बिल्डिंग का सरप्लस माइनस कर दिया, क्योंकि इस 4.2 को तो डेप्रिशिएट कर चुके हो ना जी। बोलो 11.76 minus 4.2 divide by 21, लेकिन इसको ना छह बटा बारह नहीं करना क्योंकि ये पूरे साल के डेप्रिसिएशन चार्ज होनी है इनके ऊपर, ये ओपनिंग एसेट्स हैं एक तरह के, डिस्पोजल्स माइनस करके।
eleven point seven six minus four point two divided by twenty one
जी क्या जवाब आया?
five point six two zero point three six three six.
0.36। चलो नोट करो। एथिक्स को भी नजर मार लिया करो कभी एक दो दिन बाद, एक डेढ़ सफा उसका रह गया हुआ है, वो लटका ही हुआ है अभी तक। ओके आप भाई मेरे बता दो, आप भाई मेरे बता दो, इस फॉर्मेट्स में, इस फॉर्मेट में अब एक चीज रह गई है। अगर अभी हमने टोटल कर दिया तो बिकी हुई बिल्डिंग्स भी इसमें आ जाएंगी। क्यों आ जाएंगी? क्योंकि अभी अभी वो स्टिल डेप्रिशिएट हुई है, उनकी प्राइस इनमें पड़ी हुई है। अब एक काम करना है बड़ा गौर से, डिस्पोजल रिकॉर्ड करनी है। ये आज हम नई चीज रिकॉर्ड कर रहे हैं, इससे पहले हमने क्लासेस में रिकॉर्ड नहीं की थी। तीस जून दो हज़ार चौदह लिखना है, तीस जून दो हज़ार चौदह लिख लो। नहीं पसंद आ रही है रेट तो आप यकम जुलाई चौदह लिख लो, जिस दिन बिल्डिंग डिस्पोज ऑफ हुई है। डिस्पोजल्स, डिस्पोजल्स, डिस्पोजल्स की डब्ल्यूडीवी, डिस्पोजल्स की डब्ल्यूडीवी, डिस्पोजल्स की क्या चाहिए? डब्ल्यूडीवी। डब्ल्यूडीवी का मतलब ये नहीं, ये डब्ल्यूडीवी रिवाइज हो गया, अब ये, ये, ये रिवाइज डब्ल्यूडीवी है, ये रिवैल्यूड अमाउंट है, रिवाइज डब्ल्यूडीवी है। मुझे बताओ क्या मैं इस 149.94 में से 31.92 वाला एसेट बिक गया है, तो क्या मैं इधर 31.92 माइनस कर दूं कि 149 में से 31 वाले एसेट जा, 149 में से 31 वाले एसेट जा। ना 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 ना, 31 हम माइनस नहीं कर सकते क्योंकि 31 तो इसकी मार्केट वैल्यू थी साल के शुरू में। अच्छा, डब्ल्यूडीवी से ये ना समझना कि मेरी मुराद ये वाली डब्ल्यूडीवी है। असल में जब एसेट रीवैल्यू हो जाता है ना तो फिर बुक वैल्यूज पे नहीं रहता, फिर मार्केट प्राइस पे आ जाता है। तो किताबों में इस वक्त एसेट मार्केट प्राइस पे पड़ा हुआ है। अब आप मुझे बताओ यार, 149.94 के साथ मैं क्या करूं? 149.94 तो बिकी नहीं, इसमें से कितनी बिकी?
Thirty one point nine.
क्या ये 31.92 बिकते हुए भी 31.92 की थी या 31.92 थोड़ा बहुत डेप्रिशिएट हो गया हुआ था? थोड़ा सा डेप्रिशिएट हो गया हुआ था। क्या आप एग्री करते हो कि अगर ये 31.92 थोड़ा सा डेप्रिशिएट हो गया हुआ था, किताबों में 31.92, 31.92 पे तो पड़ा था यकम जनवरी को, लेकिन 31.92 किताबों में इस दिन कितने पे पड़ा था? 31.22 माइनस पॉइंट सेवन सिक्स।
Thirty one point one six.
ये जरा समझ आया आपको कि मैं 31.92 इस वजह से माइनस नहीं कर सकता कि ये बिक रही है 30 जून को या यकम जुलाई को। तो जब 30 जून को बिक रही है तो 30 जून को बिकने का मतलब ये है कि यकम जनवरी को किताबों में इतने का पड़ा था। जैसे यार कोई एसेट होता है, साल के शुरू में उसकी प्राइस हो 50, आप यहाँ पे उसको 6 महीने इस्तेमाल करो, 6 रुपये डेप्रिशिएट करो, 6 महीने इस्तेमाल किया, 6 रुपये डेप्रिशिएट किया।
Ji.
अब जो डब्ल्यू डी वी आएगी at the time of disposal, क्या वो 50 आएगी? 50 डब्ल्यू डी वी है, वो कोई एसेट है, इसकी ओपनिंग डब्ल्यू डी वी 50 है, 6 महीने की डेप्रिसिएशन 6 रुपये है, तो 44 आएगी ना डब्ल्यू डी वी। तो किताबों से जो बाहर निकालेंगे डब्ल्यू डी वी, वो 44 निकालेंगे। तो what is the W D V at the start of year after revaluation?
Thirty one point
31.92। 31.92 यहाँ से माइनस कर दें या ये थोड़ा बहुत डेप्रिशिएट हो चुका है?
थोड़ा बहुत depreciate.
थोड़ा बहुत डेप्रिशिएट हो चुका है। तो डेप्रिसिएशन के बाद बताएं ये प्राइस कितने में पड़ी थी?
Thirty one Point one six.
Thirty one point one six.
One six.
अब एक अंदर की बात देखो, thirty one point one six plus point seven six जरा करो, ऐसे ही thirty one point one six plus point seven six,
Point
thirty one point one six plus point seven six, जवाब Thirty one point nine two वाला ऐसा हमने किताबों से बाहर निकाल दिया, थोड़ा सा डेप्रिशिएट करके बाकी डब्ल्यू डी नहीं, यही डब्ल्यू डी डब्ल्यू डी इंशाल्लाह डिस्पोजल अकाउंट में लेके जाएंगे, याद कराना।
thirty one point nine. जी। बाकी बेच।
ये डेप्रिसिएशन पी एंड एल में गई है और ये डब्ल्यू डी वी thirty one point nine two में से थोड़ा सा तो इस्तेमाल कर लिया था और बाकी को थोड़ी देर में डिस्पोजल अकाउंट में ले जाएंगे।
जी।
दोबारा बोलो, थर्टी वन पॉइंट नाइन टू को थोड़ा सा इस्तेमाल कर लिया था और बाकी को डिस्पोजल में ले जाएंगे।
बाकी डिस्पोजल। डिस्पोजल।
अच्छा, सरप्लस किताबों में खड़ा रहने दें, इसमें पड़ा हुआ है फोर पॉइंट टू, खड़ा रहने दें किताबों में, या सरप्लस भी खत्म कर दें क्योंकि एसेट भी फारिग हो गया।
जी।
बोलो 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 जल्दी बोलो, सरप्लस किताबों में पड़ा रहने दें इस एसेट का, पड़ा रहने दें सरप्लस किताबों में एसेट का, या मार्केट प्राइस में ये सरप्लस सारी बिल्डिंग्स का पड़ा हुआ है तो इस बिल्डिंग का सरप्लस अगर सरप्लस में पड़ा रहा तो गड़बड़ चीज है। सारी बिल्डिंग्स का सरप्लस कितना, बिकी हुई बिल्डिंग का सरप्लस कितना, बिकी हुई बिल्डिंग का कितना सरप्लस रिटेन्ड अर्निंग में शिफ्ट हो चुका, कितना सरप्लस बचा हुआ है।
Eleven point six. Four point two.
वही काम करो, वही काम करो। कितनी प्राइस थी, कितनी खत्म हो चुकी थी, बाकी प्राइस को किताबों से थ्रो अवे करें, डिस्पोजल अकाउंट में डालें।
Thirty one point nine. Zero point seven six.
कितना सरप्लस था, इसका कितना हिस्सा फारिग कर चुके हैं, रिटेन अर्निंग में शिफ्ट कर चुके हैं, पॉइंट वन, बाकी कितना बचा Four point one, या या four point two minus point one करके।
Four point two. Four point one.
अल्हम्दुलिल्लाह कैलकुलेशंस खत्म हुई।
One one two point.
समझ आ गया, मजा आया जी?
जी।
बोलो।
One one two point four.
One one two point four.
Seven point
अब ये कैरिंग अमाउंट है, टैक्स बेस नहीं है।
जी।
अब ये कैरिंग अमाउंट है सारी बिल्डिंग्स की, टैक्स बेस इंशाल्लाह भी निकालेंगे। और कितना?
Seven point two. Seven point two.
Seven point two, note कर लो। अच्छा, पहला इवेंट क्या था जी? बोलो।
Revaluation.
Revaluation. ये, ये मेरी उंगलियां देखो, पहला इवेंट क्या था, फिर क्या था छह महीने के डेप्रिसिएशन, फिर क्या था छठे महीने के एंड पे सारी प्राइस को किताबों से फारिग करो।
Revaluation. Disposal.
प्राइस इतनी थी, इतनी डेप्रिशिएट हो चुकी थी, बाकी प्राइस को किताबों से फारिग करो। और आखिरी इवेंट क्या था?
बाकी बिल्डिंग की डेप्रिसिएशन।
बाकी बिल्डिंग का डेप्रिसिएशन रिकॉर्ड करो। भाई मुझे स्क्रीनशॉट शेयर करो आपने जो अनाउंसमेंट की है।
अब क्या करें यार, दीवार को तोड़ दें, और दीवार को तोड़ के
Zero अंदर
इसको तो आप खत्म करेंगे, चलो इसको पढ़ा रहने दो, शायद रेड मार्कर कहीं यूज करना पड़ जाए। ये वाला कॉलम तो अपनी एग्जिस्टेंस लूज कर जाएगा।
लूज कर
और बोलो कितने परसेंट और कितने परसेंट करेंगे? टैक्स रेट कितने परसेंट है?
फोर्टी
फोर्टी परसेंट, फोर्टी और सिक्सटी, thirty percent, thirty percent और सेवेंटी परसेंट।
नहीं thirty percent thirty seven
दे लेते हैं सवाल में,
thirty last
कहाँ लिखा है? हाँ ये सेकंड लास्ट है, thirty percent, tax rate thirty percent है। तोड़ें जी, सरप्लस को तोड़ें जहां जहां आ रहा है, सरप्लस को तोड़ें, इलेवन पॉइंट सेवन सिक्स को तोड़ो, thirty seven, three point five three, eight point two three,
three point five three five three eight point two three three point
अच्छा आगे बोलो, थ्री पॉइंट और eight point two three, इधर आओ, point one को तोड़ो,
five three two three point zero three yes point zero three
point zero three, किस साइन के साथ?
negative negative point zero seven
negative, फिर आगे point zero seven, बस हम इस सरप्लस के कॉलम को तोड़ेंगे। फोर पॉइंट वन को तोड़ो, one point two three, four point one into seventy percent,
one point two three two point eight seven eight seven
two point eight seven, point three six को तोड़ो,
zero point double one
zero point double one, point three six को तोड़ो,
zero point two five two five
zero point two five, seven point two को तोड़ने तोड़ लो, ऊपर से टोटल करके भी आ जाएगा। चलो सेवन पॉइंट टू को तोड़ लो बेशक,
two point one six five point zero four
hmm, five point zero four. चलेंगे नोट, सरप्लस के कॉलम को तोड़ के थर्टी सेवेंटी कर दें, डन। अच्छा अब इधर आओ भाई, क्वेश्चन कौन सा क्वेश्चन है?
Twenty seven.
Twenty seven, twenty seven.
यार एक डिस्कशन मैं आपसे करने लगा हूँ। ये सवाल याद है जो अभी मैंने सुबह सुबह आके रिवाइज करवाया था, इसमें आपको याद है मैंने पहले ग्रीन हाईलाइटर से डेप्रिसिएशन हाईलाइट की थी और येलो हाईलाइटर से रिवैल्यूएशन सरप्लस और लॉस वाली चीजें हाईलाइट की थी। अच्छा जी इधर आ जाओ। फिलहाल मैं सिर्फ डेप्रिसिएशन हाईलाइट कर रहा हूँ। डेप्रिसिएशन हाईलाइट करके पता चल जाता है किसकी एंट्री करनी है किसकी एंट्री नहीं करनी। डेप्रिसिएशन किससे हाईलाइट की थी आपको याद होगा, मैंने ग्रीन से हाईलाइट की थी। डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन, डेप्रिसिएशन की वजह से एसेट सस्ता होता है। डेप्रिसिएशन की वजह से एसेट क्या होता है? सस्ता होता है। लेकिन वैसे बताओ, वो तो मैं एक जनरल बात कर दी डेप्रिसिएशन की वजह से एसेट की प्राइस गिरती है। मुझे बताओ डेप्रिसिएशन में महंगापन आ रहा है या सस्तापन आ रहा है? अगर एसेट रीवैल्यू अपवर्ड हुआ है तो महंगापन आ रहा है, अगर रिवैल्यूएशन लॉस हो गया तो सस्तापन आ रहा है। मेरी तरफ से बात खत्म। अगर एसेट महंगा हुआ हुआ है तो महंगापन आ रहा है, अगर एसेट सस्ता हुआ हुआ है तो सस्तापन आ रहा है। अब आप मुझे बता दो, अगर, अगर ऐसा एसेट महंगा हुआ है तो महंगापन आ रहा है डेप्रिसिएशन में, अगर एसेट सस्ता हुआ है तो सस्तापन आ रहा है। मुझे बता दो कि एसेट क्या हुआ हुआ है। बोलो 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 बोलो।
ऐसे महंगा हो
बिल्कुल एसेट महंगा हुआ है, तो इसलिए असल में ना सादा वाली डेप्रिसिएशन मुझे पता नहीं है इधर। पिछले सवाल का वाला कितना आसान था, नौ रुपए नौ रुपए सादा वाली डेप्रिसिएशन। तो एसेट महंगा हुआ पड़ा है या सस्ता हुआ पड़ा है? अगर एसेट महंगा हुआ पड़ा है तो बताओ डेप्रिसिएशन में एक्स्ट्रा डेप्रिसिएशन पड़ी होगी। इसी वजह से तो सरप्लस वाले कॉलम में आगे tax on surplus net surplus वाले कॉलम में चीजें आ रही हैं। तो अच्छा अब आप मुझे बता दो कि इन एंट्रीज को पेंडिंग करना है क्यामत तक, ये जो टैक्स वाली हैं याद आ रही हैं, टैक्स वाली। लेकिन यार एक नई चीज ऐड कराऊं, डिस्पोजल भी डेप्रिसिएशन की तरह एसेट को कम कर देती है, तो इसके सामने जो टैक्स वाली एंट्री है ना, इसकी भी आपने टेंशन नहीं लेनी, ये डेफर टैक्स अकाउंट में खुद ही हो जाएगी, ये डेफर टैक्स अकाउंट में खुद ही हो जाएगी। किसी तरह घर में हाईलाइटर अगर पड़ा हुआ है तो इसको हाईलाइट कर लो। और यार वो एक येलो में जो हाईलाइटर है ना, वो येलो वाला हाईलाइटर मैंने आज अलग से यूज करना है। वो कहाँ यूज करना है? रिवैल्यूएशन सरप्लस और रिवैल्यूएशन लॉस में। तो इन एंट्रीज को तो फारिग कर दो। <coughs> क्लियर? अच्छा जी, येलो वाला हाईलाइटर ना अभी मेरे काम का नहीं है, क्योंकि ना मैंने अभी डीटीएल का अकाउंट खोला है और ना मैंने करंट टैक्स की वर्किंग खोली है, इसलिए येलो वाला हाईलाइटर मेरे लिए फिलहाल इंपॉर्टेंट नहीं है।
नॉन करंट
ग्रीन वाला हाईलाइटर क्यों इंपॉर्टेंट था?
उसके अंदर एंट्री कौन सी एंट्री
ताकि मैं आइडेंटिफाई कर लूं कौन सी एंट्रीज करनी है कौन सी एंट्रीज नहीं करनी। तो डेप्रिसिएशन जहां जहां थी मैंने हाईलाइट कर दी, और आज एक नई चीज मैंने डाली इसमें डिस्पोजल, डेप्रिसिएशन और डिस्पोजल हाईलाइट कर ली, तो टैक्स के नीचे वाली एंट्रीज जो है वो करने की जरूरत नहीं है। अब यार मुझे एंट्रीज करवाना शुरू करो, आ, जितनी भी एंट्रीज आपको नजर आ रही हैं। इधर देखो, सबसे पहले मैं रीवैल्यू करूं या वार्म अप करूं? एक्सेलेंट, वार्म अप करूं। साल के पहले दिन रिवैल्यू हो रहा है या साल के आखिरी दिन? पहले दिन रिवैल्यू हो रहा है। तो बोलो इस छब्बीस इशारिया तीन दो चार सालों की डेप्रिसिएशन अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में पड़ी होगी, सोच के बताओ, चार सालों की डेप्रिसिएशन अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में पड़ी होगी। तो बोलो इस छब्बीस इशारिया तीन दो को एसेट अकाउंट में शिफ्ट करने की क्या एंट्री करें? Accumulated depreciation debit asset credit, छब्बीस इशारिया तीन दो, सबसे पहली एंट्री ये होगी। दूसरी एंट्री, दूसरी एंट्री, ये अकाउंट अपनी एग्जिस्टेंस लूज कर जाएगा। दूसरी एंट्री होगी बिल्डिंग डेबिट, डीटीएल क्रेडिट और सरप्लस इन ओसीआई क्रेडिट। पहली entry done, accumulated debit building credit. दूसरी entry building debit, DTL credit और सरप्लस इन ओसीआई क्रेडिट। चलो रिवाइज कराओ, accumulated debit building credit, warm up हो गया, साल के शुरू में रिवैल्यू होता, building debit DTL credit surplus in OCI credit.
DTL
Depreciation दो दफा रिकॉर्ड करनी पड़ेगी, डेप्रिसिएशन डेबिट अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन, और ये एंट्रीज मैंने क्या नहीं करनी, डीटीएल अकाउंट में खुद ही आ जाती हैं। Surplus debit retained earning credit, surplus debit retained earning credit, clear. Depreciation में ज्यादा डेप्रिसिएशन पड़ी हुई है ना, इस वजह से depreciation debit accumulation credit, surplus debit retained earning credit, depreciation debit accumulation credit, surplus debit retained earning credit. अच्छा ना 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 ना, डिस्पोजल को जरा छोड़ो, डिस्पोजल को जरा छोड़ो। ए, इस एंट्री को ना मैं इंशाल्लाह भी कराता हूँ, इस एंट्री को मैं भी कराता हूँ। अच्छा तरतीब से चलो, अब ये एंट्री तो नहीं करनी, इसकी एंट्री होगी, इसकी होगी, इसकी होगी, इसकी होगी, depreciation debit accumulation credit, surplus debit retain नहीं, डिस्पोजल की एंट्री मैं करवाता हूँ, इसकी एंट्री नहीं करनी, सरप्लस डेबिट रिटेन नहीं क्रेडिट, जो डेप्रिसिएशन के वक्त सरप्लस का सुलूक होता है वही इधर भी सुलूक होता है।
retainer
ये डेप्रिसिएशन मैंने, ये एंट्री मैंने आपको समझानी है अभी, surplus debit retained earning credit. और यार ये तो वही वाली एंट्री है, डेप्रिसिएशन डेबिट अकमुलेशन क्रेडिट और सरप्लस डेबिट रिटेन। शुक्र है सवाल की एंट्रीज खत्म हुई, सी टी डी टी निकाल के। तो depreciation debit accumulation credit, surplus debit retained earning credit, clear. अब आखिरी दो एंट्रीज रह गई हैं, कौन सी? सी टी डी टी, उनके लिए मेहनत करनी पड़ेगी। क्लियर? ओके चलो जी, एंट्रीज रिवाइज कराएं। Accumulation debit asset credit, building debit,
asset DTL credit no C credit
DTL credit, surplus in OCI credit, depreciation debit, accumulation credit. बिल्कुल वही पैटर्न चल रहा है ना हमारा, पैटर्न वही चल रहा है। Depreciation debit accumulation credit, surplus debit, disposal की एंट्री में इंशाल्लाह भी कराता हूँ, surplus debit retained earning credit, depreciation debit accumulation credit, surplus debit retained earning credit.
retainer surplus debit retainer depreciation accumulated surplus debit retainer
क्या अच्छा यार, अब ना एक तरह बात आपने गौर से सुननी है। अच्छा यार ये काम आपने कर लिया, ये कहीं भूल ना जाए आपको। इसमें कितना पड़ा हुआ था, वो जो रेड मार्कर से मैंने लिखा था, रेड से ही लिख देता हूँ, twenty seven point, और इसमें कितना था फोर पॉइंट टू, और इसमें thirty one point nine two, क्योंकि ये सोल्यूशन का पार्ट तो नहीं है, लेकिन अगर इधर कर लें नोट तो ज़्यादा बेहतर होगा।
twenty seven point seven thirty one point nine
अच्छा यार मुझे ये बताओ आप कि क्या कहते हैं, डिस्पोजल की एंट्री आपने क्या सीखी हुई है? अब मैं 31.16 की बहस करने लगा हूँ। डिस्पोजल की एंट्री आपने क्या सीखी हुई है? बल्कि इधर ही आ जाओ शक। डिस्पोजल की एंट्री आपने क्या सीखी हुई है?
Asset credit
Cash debit, accumulated depreciation debit, और बोलो building credit और गेन लॉस डेबिट या क्रेडिट।
asset asset credit
सही है? ये एंट्री आपने सीखी हुई है डिस्पोजल की। मुझे याद है इंट्रो के टीचर बताते थे यहाँ बिल्डिंग की कॉस्ट आएगी और यहाँ अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन आएगी डेट ऑफ परचेज से लेके डेट ऑफ सेल तक। याद है?
जी।
ये एंट्री तो तब होती थी, फर्ज करो लॉस आ गया गेन आ गया, मुझे नहीं पता। ये एंट्री तो तब होती थी जब हमारा यूज होता था कॉस्ट मॉडल। क्या यूज होता था?
Cost
cost model. लेकिन आज हमारा कौन सा मॉडल यूज हो रहा है? रीवैल्यूएशन मॉडल। ये रीवैल्यूएशन मॉडल में ना, रीवैल्यूएशन मॉडल में यहाँ बिल्डिंग की कॉस्ट नहीं आती, यहाँ बिल्डिंग की लेटेस्ट फेयर वैल्यू आती है, रीवैल्यूड अमाउंट जिसे आप कह रहे हो। और लेटेस्ट या कभी पुरानी भी कोई फेयर वैल्यू लगवाई हो वो वाली, या अभी अभी वाली लेटेस्ट, सोचो disposal से पहले जो भी रिवैल्यूएशन हुई है, तो जरा डिस्पोजल की जनरल एंट्री ये नहीं होती, ये तो कॉस्ट मॉडल में थी।
disposal
हम कौन सा मॉडल यूज कर रहे हैं? Revaluation model. Fair value model use नहीं करना। फेयर वैल्यू मॉडल का लफ्ज है I S forty के लिए, I S सोलह में लफ्ज यूज होता है revaluation model. Ji, cash debit, accumulated depreciation debit और building latest fair value, latest revalued amount, जो मर्जी आप कह दो। मॉडल तो रिवैल्यूएशन है लेकिन आती तो फेयर वैल्यू ना, लेटेस्ट फेयर वैल्यू जो अभी लगवाई आपने। अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन अकाउंट में डेट ऑफ परचेज से डेट ऑफ सेल डेप्रिसिएशन नहीं आती, क्योंकि डेट ऑफ परचेज से रीवैल्यूएशन तक की डेट की अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन तो एसेट में शिफ्ट हो चुकी, तो इसमें सिर्फ डेप्रिसिएशन आती है। ये जो अभी अभी लेटेस्ट फेयर वैल्यू लगी है उस दिन से लेके बेचने की डेट तक, तो लास्ट रीवैल्यूएशन डेट से, क्योंकि पुरानी तो शिफ्ट हो चुकी ना, last revaluation date से डेट ऑफ सेल तक की, और बैलेंसिंग गेन या लॉस आ जाता है।
date date of sale
तो कॉस्ट मॉडल में यहाँ क्या आती है?
cost
बिकी हुई बिल्डिंग के कॉस्ट। और अकोमोडेशन में क्या आते हैं?
date of
date of purchase से डेट ऑफ सेल। अगर चार साल पांच साल छह साल हो गए, डेट ऑफ परचेज से डेट ऑफ सेल तक की अकोमोडेशन। और ये हमने निकाली हुई है, वो जो पा-, पास पेपर का क्वेश्चन सिक्स किया था ना, उसमें भी कोई एसेट आपको याद है बिके थे। पास पेपर का क्वेश्चन सिक्स होमवर्क में दिया था, उसमें भी एसेट बिका था। तो पास पेपर का क्वेश्चन सिक्स नजर मारना I S twelve का, उसमें एसेट बिका था, बड़ा रोला था उस एडजस्टमेंट ने। डिस्पोजल वाली एंट्री काफी टाइम से ये फिगर्स निकालनी पड़ी थी, टैक्स वाले तो डब्ल्यू डी भी यूज कर रहे थे, तो ये फिगर निकालने में डेट ऑफ परचेज से हम लगे थे और फिर टाइम निकाला था। लेकिन यार यहाँ आसानी है। अब आप मुझे बता दो जो मेरी बिल्डिंग बिकी है उसकी लेटेस्ट फेयर वैल्यू क्या है?
thirty one point nine two
thirty one point nine two. यहां से देख लो, यहां से देख लो, जहां मर्जी से देख लो। मेरी बिल्डिंग जो बिकी है उसकी लेटेस्ट फेयर वैल्यू क्या है? यार cost तो मैंने काट दी हुई है सवाल से, कॉस्ट मैंने इसलिए यूज नहीं करनी थी ना।
thirty one point जी
कॉस्ट कितनी थी? थर्टी थ्री। लेकिन सेल प्राइस तो मैं ले लूं ना यार, रिवैल्यूएशन मॉडल यूज हो रहे हैं, कॉस्ट मैंने काट दी थी, असल में मुझे डब्ल्यू डी वी अवेलेबल थी डायरेक्ट। तो thirty million का तो बेचा है, थर्टी का तो बेचा है, ये अगर थर्टी आपने लिखना है, थर्टी का तो बेचा है।
thirty
अच्छा, लेटेस्ट फेयर वैल्यू बता दो बिल्डिंग किस पे पड़ी। अच्छा कॉस्ट पे पड़ी होगी आपके ख्याल है बिल्डिंग या लेटेस्ट फेयर वैल्यू पे? लेटेस्ट फेयर वैल्यू पे वो कितनी है?
thirty one point nine
thirty one point nine two.
ये थोड़ा सा मैं व्हाइट बोर्ड पे इधर करके लिखता हूँ जरा, खुला खुला नोट। 31.92। मुझे बता दो लास्ट रीवैल्यूएशन डेट से लेकर आज तक की डिप्रिसिएशन ये 0.76, 6 महीने की डिप्रिसिएशन क्यों? लास्ट रीवैल्यूएशन कब हुई है? यकम जनवरी 14 को। बेच कब दिया? तो कम्युलेटिव डेप्रिसिएशन में 6 महीने की डेप्रिसिएशन क्यों पड़ी हुई है? सारे सालों के 4 साल, 4 साल पुराने भी तो हैं, 4 साल 6 महीने की डेप्रिसिएशन क्यों नहीं पड़ी हुई?
वो शिफ्ट हो
वो तो एसेट अकाउंट में शिफ्ट हो चुकी। तो कम्युलेटिव डेप्रिसिएशन अकाउंट में से कितने महीने की डेप्रिसिएशन पड़ी है?
छः माह
6 माह की। पुरानी तो, तो यहां से लेके यहां तक कितने महीने बने?
छः
6 महीने। तो 6 महीने का depreciation 0.76।
zero point seven seven
और यार देखो इन दोनों का जरा डिफरेंस लो, 31.92 और 0.76 का।
thirty one point one
इधर देखो, ऊपर, ऊपर देखो, आपको पता है कॉस्ट माइनस अक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन डब्ल्यूडीवी होती है, तो रिवैल्यूड अमाउंट माइनस अक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन भी डब्ल्यूडीवी होती है।
जी
कॉस्ट माइनस अक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन क्या होती है? डब्ल्यूडीवी। तो रिवैल्यूड अमाउंट माइनस अक्युमुलेटेड डेप्रिसिएशन भी क्या होती है?
W D
What is this my guy? WDV. दोनों का डिफरेंस लो, 31 point, ये वो 31.16 है जो हमें डिस्पोजल अकाउंट में शिफ्ट किया है।
thirty one point one
ये 31.16 वो ये वाला है 31.16। यहां से देखो 31.92, it is latest fair value, it is accumulation from the last revaluation till date of sale. तो इधर क्या लिखा करेंगे बोलो?
latest fair
latest fair value. इधर क्या?
latest fair value से date of
लेटेस्ट फेयर वैल्यू डेट से लेके date of sale तक की डेप्रिसिएशन। बस सादा सी बात है। तो इन दोनों का डिफरेंस अगर आप देखो तो वो यही बुक वैल्यू आ रही है।
one point one
इसको किताबों से निकाल दें और डिस्पोजल अकाउंट में ले जाएं। डिस्पोजल अकाउंट टी अकाउंट तो मैं नहीं बना रहा, डिस्पोजल की एंट्री कर देता हूँ। गेन लॉस बताओ क्या आ रहा है?
loss आ गया वन वन पॉइंट वन
लॉस आ रहा है कितना? <laughs> ओ, मेरे जीते, ये अकाउंटिंग वालों का लॉस आया है। अभी टैक्स वालों का लॉस हम निकालेंगे इंशाल्लाह। ये अकाउंटिंग वालों का लॉस आया। अभी सारी बातें अकाउंटिंग वालों की चल रही हैं। अब ये मेरी एंट्री रहती थी तो ये जाके मैं देख लेता हूँ। ये जो मैंने सर्कल लगाया था ना 31.16 की एंट्री रहती है, तो ये 31.16 पता है क्या है? ये देखो, ये जो 31.16 है, ये देखना, ये देखना, इसका और इसका डिफरेंस है, लिख लो तो बहुत अच्छा होगा। 31.16 ये इसका और इसका डिफरेंस है। 31.16 की भी एंट्री हो गई, गुड। या ये क्या आता है? नहीं नहीं नहीं, लास्ट रिवैल्यूएशन डेट से डेट ऑफ सेल, और ये क्या आती है? Latest fair value, revalued amount.
latest fair value
Clear? चलो जी, अल्हम्दुलिल्लाह सारी एंट्रीज हमारी ओवर हो गई, ऑल is done. अच्छा जी, अब भाई ये, ये याद कर लेना फिगर, 1.16 का गेन आया था या लॉस आया था? लॉस आया था किनका?
accounting वाला
अकाउंटिंग वालों का। अच्छा यार, टैक्स वाले रिवैल्यूएशन को मानेंगे तो टैक्स वालों के लिए इतना स्यापा करना पड़ेगा दोबारा? अब हमें टैक्स वालों के लिए स्यापा नहीं करना पड़ेगा। टैक्स वाले देखते हैं जी क्या कह रहे हैं।
ये टैक्स वाले कह रही हैं, ये तो OCL uses straight line method accounting वालों का था ना।
जी।
For user revaluation is to be counted for tax depreciation allowed at the rate of on reducing with full year depreciation in the year of purchase and no depreciation in the year of applicable tax rate is 30%.
Ten percent thirty percent
अच्छा यार टैक्स वाले का अगर मैं पीपी का अकाउंट बनाऊं, यार अकाउंटिंग वालों का ना मैंने पीपी का अकाउंट नहीं बनाया, अकाउंटिंग वालों का पीपी का अकाउंट इसलिए नहीं बनाया कि ये कैरिंग अमाउंट ये निकली हुई है 112.4।
जी।
अच्छा टैक्स वालों का अगर मैं पीपी का अकाउंट बनाऊं तो मुझे बताओ यकम जनवरी 14 ब्रॉट डाउन, यकम जनवरी 14 ब्रॉट डाउन। मुझे ये बता दो, नहीं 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 मुझे सिर्फ ये बताओ कि what is the brought down cost on यकम जनवरी 14?
वन
164.5। ये 2010 में डेप्रिशिएट हुई होगी, 11 में, 12 में, 13 में, 4 साल डेप्रिशिएट हुई होगी।
बारह
क्लियर? तो इकतीस बारह तेरह का मतलब यकम जनवरी 14 होता है, तो इसको 4 साल डेप्रिशिएट करना है, डब्ल्यूडीवी मेथड पे या स्ट्रेट लाइन पे?
W
WDV method, 10% on reducing balance method. तो ऐसा ना करूं कि शॉर्टकट लगा लूं, 164.5, जब ये 90% डेप्रिशिएट होगा ना तो ये डेप्रिसिएशन आ जाएगी 2010 की, 2010 की डब्ल्यूडीवी निकल आएगी, बल्कि 164.5 को जरा जरब दो 90% से, ऐसी जरा जरब दो 90% से,
जी। फोर पॉइंट एक one forty eight point zero
148, इसके करीब करीब की फिगर आ गई, यानी ये डब्ल्यूडीवी निकल आई, अ, 2010 की। लेकिन अगर मैं फिर 90% से डेप्रिशिएट करूं तो मेरी डब्ल्यूडीवी निकल आएगी 2011 की। लेकिन अगर फिर मैं 90% डेप्रिशिएट करूं तो मेरी डब्ल्यूडीवी निकल आएगी 2012 की, और फिर मैं 90% डेप्रिशिएट करूं मेरी डब्ल्यूडीवी निकल आएगी 2013 की, बल्कि इकतीस बारह तेरह की डब्ल्यूडीवी निकल आएगी।
बारह।
इकतीस बारह तेरह का मतलब यकम जनवरी 14 ही होता है। क्या आ गया?
One zero seven point nine three. Nine three.
107.93। Solution में देखो मैंने 0.9 खाली तो नहीं लिखा हुआ, या 0.93 लिखा हुआ है, 0.93 लिखा हुआ है।
Nine three.
ओके चलिए जी, ये बीडी आ गया मेरा। आगे चलो, बेचने के साल में कोई डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करनी,
जी।
उल्टा लिख दिया मैंने, डेप्रिसिएशन तो इधर आएगी। बेचने के साल में कोई डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करनी। अब यार मुझे डिस्पोजल की कॉस्ट चाहिए, क्योंकि टैक्स वाले रिवैल्यू नहीं करते ना। अब मुझे डिस्पोजल की कॉस्ट चाहिए 33 मिलियन। अच्छा मुझे बता दो, क्या 33 मिलियन की 4.5 इयर्स की डेप्रिसिएशन निकाल के इस अकाउंट से बाहर निकालूं, या इसकी सिर्फ 4 साल की डेप्रिसिएशन कैलकुलेट करके इसको इस अकाउंट से बाहर निकाल दूं?
चार साल की
4 साल की डेप्रिसिएशन मुझे चाहिए। 4 साल की डेप्रिसिएशन मैं क्यों रिकॉर्ड करूं इस 33 पे? क्योंकि no depreciation in the year of disposal. तो अब मुझे बताओ, जब मैं इसको किताबों से थ्रो अवे करूंगा तो मुझे डब्ल्यूडीवी कौन सी चाहिए? मुझे डब्ल्यूडीवी चौथे साल के एंड की चाहिए या साढ़े चार साल के एंड के चाहिए?
चौथे साल के
चौथे साल के एंड की डब्ल्यूडीवी चाहिए। तो कॉस्ट बताओ, 33, 90% कर दूंगा तो इसकी डब्ल्यूडीवी आ जाएगी इकतीस बारह दस की।
thirty three. Ninety percent.
फिर ये इकतीस बारह ग्यारह की डब्ल्यू डी वी आ जाएगी, फिर ये इकतीस बारह बारह की, और फिर ये इकतीस बारह तेरह की डब्ल्यू डी वी आ गई।
बारह
तो इसलिए बेचने के साल में तो डेप्रिशिएट हमने करना नहीं, तो इसलिए वो इसको फारिग करो। और यार अगर बेचने के साल में डेप्रिशिएट करना होता ना, तो शायद आपको याद है एक बात, मैंने एक तरीका सिखाया था एक क्लास में, टेन परसेंट इंटू छह बटा बारह बना पांच परसेंट, फिर पांच परसेंट डेप्रिशिएट करते, और पांच परसेंट डेप्रिशिएट का मतलब होता है बेचने के साल में डेप्रिशिएट किया तो फिर नाइन्टी फाइव परसेंट से मल्टीप्लाई करके आती। ये बात याद आ रही है? छोटे छोटे दो सवाल कराए थे, किस सफे पे कराए थे छोटे छोटे दो सवाल, जरा नजर मारो जाके, वो एंड पे एंड पे एंड पे लेक्चर नोट्स में छोटे छोटे दो सवाल करवाए थे इस तरह के। अगर ये नाइन्टी फाइव परसेंट वाली बात भूली हुई है, वो जो होमवर्क वाला सवाल दिया था उसी के आगे पीछे देख लो, सेवन फिफ्टी पता नहीं कौन सा लेक्चर नोट्स वाला, हाँ हाँ लेक्चर नोट्स आ गया हो, लेक्चर नोट्स निकालो। छोटे छोटे दो सवाल करवाए थे
ये एग्जांपल में
पेज नंबर सेवन फोर्टी सिक्स के एंड पे और सेवन फोर्टी सेवन के स्टार्ट पे, ऐसा ही है।
जी।
चलो वो तो छोड़ो, बेचने के साल में हमने डेप्रिशिएट नहीं करना। तो बताओ जी क्या जवाब आया?
Twenty one point six five six five five जी।
twenty one point six five, sure. अच्छा जी, अब हमने क्या चार्ज करनी है जी? डेप्रीसिएशन। डेप्रीसिएशन कैसे चार्ज होती है यार? On opening W D V minus opening W D V of all assets minus opening W D V of disposals.
This
Additions, additions तो है नहीं, ऑन एडिशंस, एडिशंस तो है नहीं, डिस्पोजल्स पे भी छह महीने की डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करनी क्योंकि बेचने के साल में डेप्रिसिएशन चार्ज नहीं करनी, तो ऑन एडिशन ऑन डिस्पोजल की जरूरत ही नहीं।
जी। This जी।
आप बता दो opening W D V of all assets, luckily ऊपर ही अवेलेबल है वन जीरो सेवन पॉइंट, और ये भी शुक्र है यकम जनवरी चौदह की ही है क्योंकि बेचने के साल में डेप्रिसिएशन नहीं।
One zero seven one zero nine three
Opening W D V of all asset minus opening W D V of disposals.
Twenty one point six five
जी क्या जवाब आया? कितने percent?
eight point six ten percent
Ten percent is equal to eight point six three.
eight point six three three
It is depreciation. What is carry down?
Seventy seven point six five six five.
Seventy seven point six five. Clear? चलो इसको नोट करो।
डन। अच्छा जी, आगे मोहतरम, अब अकाउंटिंग वालों के डब्ल्यू डी वीज निकल आए, अकाउंटिंग वालों की डेप्रिसिएशंस निकल आई, अकाउंटिंग वालों की गेन लॉस निकल आए, टैक्स वालों की डब्ल्यू डी वीज निकल आई, टैक्स वालों की डेप्रिसिएशन निकल आई, टैक्स वालों का गेन लॉस रह गया, टैक्स वालों का गेन लॉस रह गया। कैश डेबिट, अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन, बोले छोड़, छोड़ो परे, अकमुलेटेड डेप्रिसिएशन के चक्कर में पड़ने की क्या जरूरत है। एसेट वालों, टैक्स वालों का एसेट बस डब्ल्यू डी वी पे क्रेडिट कर देते हैं और गेन लॉस आ जाएगा। कैश कितना आया है? थर्टी।
जी।
एसेट की कॉस्ट थर्टी थ्री है, W D V Twenty one point six five, क्योंकि अकाउंट ही डब्ल्यू डी वी बनाया ना हमने, तो गेन लॉस कितना आ गया?
Twenty one point six. Eight point three five.
Eight point Three five.
Three five.
तो यार ये जो मैंने दीवार लगाई है, इस दीवार का मकसद कुछ और है, इधर अकाउंटिंग वालों के फिगर्स हैं, इधर टैक्स वालों के फिगर्स हैं। अब आपने मुझे करंट टैक्स और डेफर्ड टैक्स की वर्किंग करवानी है, लेकिन पहले जरा मुझे आप ऐसा करो करंट टैक्स की वर्किंग करवा दो। और करंट टैक्स की वर्किंग मैं अब कर नहीं रहा क्योंकि इसमें कोई अब कमाल नहीं है करंट टैक्स की वर्किंग करना। प्रॉफिट कितना है यार इस साल का? सौ मिलियन। चलो जी, करंट टैक्स की working solution. If I come on page number 311, then you will find it. Ji profit कितना? हंड्रेड। हिम्मत करो और मुझे बताओ अकाउंटिंग वालों के डेप्रिसिएशन, हिम्मत करके अकाउंटिंग वालों के डेप्रिसिएशन बताओ। अकाउंटिंग वालों के डेप्रिसिएशन 0.76 प्लस 5.62,
Six point three.
6.38। ये अकाउंटिंग वालों की डेप्रिसिएशन आ गई। टैक्स वालों की डेप्रिसिएशन बताओ
Eight point six three.
8.63। यार वो ना अकाउंटिंग वालों का गेन है, Loss है 1.16।
Count.
लॉस को उल्टाते कैसे हैं? ये जो, ये तो बेचने पे लॉस है, अकाउंटिंग लॉस ऑन डिस्पोजल कितना?
One point one six.
1 point, पता नहीं ये यहाँ कैसे निकला हुआ है, वर्किंग वन वन छोड़ो इसको, बस तो टी अकाउंट से हमने जनरल एंट्री करके बना लिया ना। और टैक्स वालों का gain
Eight point three.
8.35। Done. ये चार फिगर्स हैं। अब आप कहोगे सर ये तो अकाउंटिंग वालों की डेप्रिसिएशन आ गई, ये तो टैक्स वालों की डेप्रिसिएशन आ गई, ये बेचने पे अकाउंटिंग और टैक्स वालों का गेन लॉस आ गया। तो सर वो जो हमने सीखा था रीवैल्यूएशन गेन और रीवैल्यूएशन लॉस टैक्स वाले नहीं मानते, वो कहाँ है हजरत? वो आपने देखना होता है येलो वाली लाइन से। अब मैं येलो वाली लाइन की जनरल एंट्री कराने लगा हूं ताकि मैं आपको बताऊं करंट टैक्स की वर्किंग में क्या जाना है। Building debit,
Building
sir DTL credit, surplus in OCI credit, तो पी एंड एल में कुछ गया ही नहीं, खाली पड़ा ना। तो फिर पी एंड एल में ना कोई रिवैल्यूएशन गेन है ना रिवैल्यूएशन लॉस है।
खाली पड़ा। तो करंट टैक्स में कुछ नहीं जाएगा, कुछ नहीं जाएगा। अच्छा, अब किसका अकाउंट बनाऊं मैं? डेफर टैक्स का। डेफर टैक्स अकाउंट बनाने में यार आपने मुझे हेल्प आउट करना है कि एवरी पॉसिबल एफर्ट करनी है। बीडी मिसिंग है, बीडी डीटीएल का बीडी मिसिंग है, एवरी पॉसिबल एफर्ट करनी है। लेकिन पहले क्लोजिंग निकालो। Office building closing double one two point four, seventy seven point six five, seventy seven point six five, double one two point four, ठीक है। अच्छा, एवरी पॉसिबल एफर्ट करने की जरूरत नहीं है। इकतीस बारह तेरह का भी डेटा अवेलेबल है। <laughs> One thirty eight point one eight opening और one zero seven point nine three. तो एवरी पॉसिबल एफर्ट नहीं करनी पड़ी, रेडिली फिगर्स अवेलेबल थी। ये आ गया क्लियर। और carrying amount of asset is greater, TTDs, DTL, DTL का बीडी और डीटीएल का सीडी। अगला सफा पेज थ्री इलेवन, डीटीएल का बीडी वो बनाने की जरूरत नहीं ना यार, हो जाएगा। डीटीएल का बीडी, डीटीएल का सीडी, डीटीएल का बीडी आ गया, डीटीएल का सीडी आ गया। यार एक एंट्री आपने करनी है। आ, मुझे तो कल वाली क्लास याद है, एक एंट्री ब्लू मार्कर से करनी है, एक एंट्री रेड मार्कर से करनी है, वो मैं आपके लिए करूंगा। उसके लिए मैंने आपको कहा था डीटीएल का टी अकाउंट के लिए येलो वाला हाईलाइटर, रिवैल्यूएशन सरप्लस या loss, PP debit, building debit, DTL credit और surplus in OCI credit, DTL credit कितना जी? 3.53। तो यहां एसेट लिख लूं या बिल्डिंग लिख लूं, जो मर्जी लिख लो। कितना? डीटीएल क्रेडिट 3.53, 53। यार ब्लू मार्कर से क्या करूं? डीटी बैलेंसिंग निकाल लूं, बताओ कितना आया? 2.1। ये डेफर टैक्स अकाउंट बन गया। आगे तो सारा मैनुअल काम होता है ना, आपको पता है। असल में, अ, वर्किंग ही मेन है, उसके बाद तो करंट टैक्स की वर्किंग भी आसान है, डेफर टैक्स का वर्किंग भी आसान है, डेफर टैक्स का टी अकाउंट भी आसान है। अब रिकॉन्सिलेशन में जाएगा 2.18 और सीटी जाएगा 2.18 और सीटी 32.18, सही है। 32.18 टैक्स एक्सपेंस रिकॉर्ड हो रहा है, ये उलट रहा है 2.18, पता नहीं नोट मांगा हुआ है नहीं मांगा हुआ, नोट मांगा हुआ है, ये यार नोट बना हुआ है, कहाँ बना हुआ है ये, ये नोट ना एंड पे बना हुआ है, पेज नंबर 311 पे। ये सी टी हो गया, ये डी टी उल्टा दिया, 30 आ गया, रिकॉन्सिलेशन मैच कर गया। चलो अच्छा हुआ, टाइम हो गया। अब होमवर्क में क्या करके आओगे?
Question nineteen
question 19, page number, page number 750 कुछ तो पता नहीं।
seven fifteen
अच्छा, और दूसरा ना यार, आम, टेस्ट की डिस्कशन अपलोड होगी, I S 12 का जो सवाल था, पता नहीं इसमें चैरिटेबल चीज़ें भी आ रही थी और भी कुछ चीज़ें आ रही थी, उसकी डिस्कशन इंशाल्लाह अपलोड होगी, वो इंशाल्लाह मैं कोशिश करूँगा शाम तक कर दूँ। अच्छा भाई, इसमें ना, आ, अब अगली बात यह है जो आपके समझने के लिए, आपके याद रखने के लिए, डेप्रिसिएशन के सामने वाली चीजें आपने हाईलाइट कर देनी है ग्रीन से, उनमें किसकी एंट्री नहीं होनी। अगर डेप्रिसिएशन के सामने कोई पी एंड एल में फिगर आ रही हो उसकी भी बताया था एंट्री नहीं होनी, और डेप्रिसिएशन के सामने कोई टैक्स वाली फिगर आ रही हो उसकी भी एंट्री नहीं होनी। पहले ये बात की थी क्लास में। असल में डीटीएल अकाउंट बनता है उसमें ये चीजें खुद ही एडजस्ट हो जाती हैं। और दूसरी बात ये की थी कि करंट टैक्स की वर्किंग में रिवैल्यूएशन सरप्लस या रिवैल्यूएशन लॉस जाता है पी एंड एल वाला, वो इस सवाल में था नहीं। और डेफर्ड टैक्स की वर्किंग में नहीं, टी अकाउंट में, डेफर्ड टैक्स के टी अकाउंट में जाता है डी टी, डेफर्ड टैक्स के टी अकाउंट में डी टी एल की जनरल एंट्री जाती है। वो कहां से पता चला करेगी? वो जहां रिवैल्यूएशन सरप्लस या रिवैल्यूएशन लॉस निकाला हुआ है। तो PP debit, DTL credit, surplus in OCI credit. तो that was all. अब मैं कोशिश करूंगा एक सवाल ना आपको और अगली क्लास में ना डिस्पोजल का दूं। डिस्पोजल का एक और सवाल जरा ना आपकी जरा रिवीजन हो जाए। तो देखते हैं आप कल क्या नया स्टैंडर्ड शुरू करना है या क्या करना है अगली क्लास में। अच्छा यार, एथिक्स में आ जाओ, एक छोटी सी चीज़ मैं करवा दूँ, लगे आता हूँ, फिर पता नहीं ज़िंदगी मौका दे ना दे, तो टाइम नहीं निकलता। एथिक्स किधर हैं? ओ यार कोई एथिक्स सीख लो यार। यार कभी ऐसा हो सकता है कि आपको, कौन सी क्लास है आपकी? ठीक, कभी ऐसा हो सकता है कि आपको, मैं हूं पेज 454 पे, सीए करने के बाद आपको कोई ऐसी चीज करनी पड़े जो जिसमें स्टैंडर्ड मौजूद ना हो। हो सकता है ऐसा? हाँ, एक मिसाल देता हूं यार, बजट बनाना पड़ गया आपको, बजट, बजट बनाना पड़ गया। मैं पेज 454 पे हूं। अब बजट बनाना पड़ गया तो बजट बनाने पे तो कोई स्टैंडर्ड नहीं है कि फ्यूचर में इस कंपनी की सेल कितनी होगी। फोरकास्ट उसे आप कह रहे हो, फ्यूचर में कंपनी की सेल कितनी होगी, तीन साल, तीन साल फ्यूचर में बैलेंस शीट कैसे बनेगी, तीन चार खर्च, खर्च, तीन साल बिजनेस के खर्चे कितने होंगे, ये आप आउट हो गए। अब ऐसी सूरत में आप क्या करो, अगर सीए करते करते, सीए में जॉब करते करते, सीए करने के बाद ऐसा करना पड़ जाए तो यार आप तीन काम करो ताकि आप जरा बात को ना कहते बस होश हवास में सब कुछ करना है। अब बजट बनाना पड़ गया, स्टैंडर्ड मौजूद नहीं है तो क्या करना है, होश हवास में कुछ करना है। When performing professional activity, CA करने के बाद प्रोफेशनल एक्टिविटीज तो आप करोगे, specially those that do not require compliance with a standard, specially वहां पे जहां पे स्टैंडर्ड फॉलो ना हो रहे हो, जैसे बजट बनाना। The CA shall exercise judgement. क्या क्या काम करने हैं जजमेंट में? नंबर वन, आपको पर्पस पता होना चाहिए for which information is to be used. Purpose क्या हो सकता है? कैपिटल रेज करना हो सकता है, आपने शेयर होल्डर से और पैसा मांगना हो, पर्पस ये हो गया। आपको ना जहन में पर्पस होना चाहिए, मैं किन के लिए बना रहा हूं, यानी किस मकसद के लिए बना रहा हूं। The context within which it is given, again वही कैपिटल रेज करना। कॉन्टेक्स्ट क्या है, कैपिटल रेज करना है आपने। ऑडियंस किन को देना है, न्यू शेयर होल्डर्स। पैसा किससे मांगना है, पुराने शेयर होल्डर से भी मांग सकते हैं, मैं वैसे ही बात कर रहा हूं। न्यू शेयर होल्डर्स ऑडियंस है, मेरी इंफॉर्मेशन को यूज कौन करेगा, नए शेयर होल्डर। और अगर मैंने इंफॉर्मेशन में दो नंबरी मा-, मारी तो शेयर होल्डर पैसे लेके आ जाएंगे और वो कहेंगे यार आपने तो बड़े अच्छे प्रॉफिट शो किए हैं यार, अभी ये हमारी तरफ से पैसे पकड़े, लेकिन मैंने बोंगी मारी होगी। और आगे कुछ भी नहीं है यार, आगे एग्जांपल दे रहे हैं। फॉर एग्जाम्पल, तो कितनी एहतियातें करनी है यार? तीन। दो तीन नंबर का सवाल आता है पेपर में कि जब जब स्टैंडर्ड में कोई चीज मौजूद ना हो तो कैसे करो, आप करो अपना काम। For example, when preparing or presenting proforma reports, budgets, forecast, proforma reports भी वही होती हैं, budgets, forecasts, the inclusion of relevant estimates लगाने पड़ेंगे बजट बनाते हुए कि फ्यूचर की सेल कितनी है, अप्रॉक्सीमेशंस भी लगानी पड़ेंगी और अजम्पशन भी लेनी पड़ेंगी कि पता नहीं क्या बनेगा फ्यूचर में। वेयर अप्रोप्रिएट, अब जरा ना फिक्रा मिला के पढ़ना। When preparing or presenting, when preparing or presenting budgets, where appropriate, जहां जहां आपको अप्रोप्रिएट हुआ, uh, would enable those who might rely on such information to form their own judgment. आप किन को काबिल कर रहे हैं, किन को इनेबल कर रहे हैं? Enable those who will rely on information to form their, वो आपकी इंफॉर्मेशन पे रिलाई करेंगे और फिर क्या क्या फॉर्म करेंगे? जजमेंट। वेयर अप्रोप्रिएट का लफ्ज काट दो। The CA might also consider clarifying the audience. Clarifying the audience क्या? कि यार सेल कंफर्म नहीं है, एस्टीमेट है। क्लैरिफाई कर दो ऑडियंस को, सेल कंफर्म नहीं है, एस्टीमेट है। क्लैरिफाई करके अंग्रेजी लिख के बता दो, कॉन्टेक्स्ट भी बता दो इनका, किस कॉन्टेक्स्ट में ये बनी है, किस कॉन्टेक्स्ट में बनी है।
कैपिटल
कैश चाहिए, कैपिटल रेज करना है। यूजर्स को कॉन्टेक्स्ट भी बताओ, यूजर्स को पता ही होगा वैसे आमतौर पे तो, कैपिटल रेज करना है। And purpose of the information, again purpose वही, कैपिटल रेज करना है। तो मेरे ख्याल से ना ये एबीसी पे ज्यादा फोकस करना। तो और पेपर में सवाल क्या आएगा, जब कभी रेलेवेंट स्टैंडर्ड में कुछ ना लिखा हो और आपको सीए करने के बाद वो काम करना पड़ जाए, तो उसमें कितनी चीजों का ध्यान रखना है।
If something does not आपको क्या?
नंबर वन, मकसद क्या है इंफॉर्मेशन का, किस कॉन्टेक्स्ट में प्रोवाइड की जा रही है और ऑडियंस क्या है।
कॉन्टेक्ट तो
तो ठीक है यार, बस ये एक सवाल हमारा होमवर्क में, इंशाल्लाह अगली क्लास में मिलेंगे।